एक Sheldon Pollock का भी आपने नाम सुना होगा, जिनका एक शोध प्रबंध बहुत प्रसिद्ध हुआ है, डेथ ऑफ संस्कृत। ये उच्च वर्ग की भाषा है, पिछले 200 वर्षों का जो संस्कृत साहित्य है इस पर उनका अवलोकन बहुत कम था, नहीं जाता था। किंतु जो संस्कृत के प्रोफेसर थे उनका ज्ञान तो अच्छा था, किंतु वो संस्कृत के, जिसे हम कहते हैं कंज्यूमर, उपभोक्ता, संस्कृत साहित्य के उपभोक्ता वो नहीं थे। न वो संस्कृत को वो आप को वो अपने आम बोलचाल में उसका वो प्रयोग करते थे। संस्कृत के माध्यम से ही उस ग्रंथ में प्रवेश करना पड़ेगा। यह यह मेरा एक एक इस पर चिंतन है। तब मैंने वहाँ पर यह भी देखा कि जो संस्कृत के साथ साथ प्राकृत भाषा के भी वहाँ पर कुछ विद्वान थे। संस्कृत के साथ प्राकृत को वो ऐसे प्रस्तुत करते हैं कि ये दोनों एक दूसरे की की विरोधी भाषाएं हैं। इस कोर्स को लेने के लिए बड़ी उत्सुकता रहती है, जो भी वहाँ भारतीय मूल के हैं या जो वहाँ एक दो पीढ़ी पूर्व से वहाँ पर हैं विद्यमान, उनमें रहता है कि हम अपने सांस्कृतिक विरासत, सांस्कृतिक जड़ों को हम यहाँ पर खोजें, पहचानें। इसलिए वो ये कोर्स लेते हैं कि अच्छा है, महाभारत की हम इसमें कुछ कहानियाँ सीखेंगे, भगवान कृष्ण का यहाँ पर होगा वर्णन होगा, ये सब हम हम वहाँ जाकर सीखेंगे। ऐसे ऐसी विचारधारा के साथ भारतीय मूल के या या हिंदू मतावलंबी लोग वहाँ उस कोर्स को लेते हैं। किंतु वहाँ क्या होता है कि कोर्स को जो पढ़ाते हैं वो हिंदू नहीं होते। हिंदू धर्म के ग्रंथों को जो पढ़ाने वाले लोग हैं वो हिंदू धर्म के यदि यदि विरोधी नहीं है तो कम से कम हिंदू धर्म के ये के प्रति सौहार्दपूर्ण भाव भी नहीं रखते। आंग्ल भाषा में जब संस्कृत काव्यों का हम प्रणयन करते हैं या या उन या उनकी व्याख्या करते हैं तो कौन से कौन सी चुनौतियाँ हमारे सम, हमारे समीप आती हैं। तो इसी इसी दौर से ये चिंतन का कार्यक्रम शुरू हुआ। तो मैं पहले ही यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि मैं संस्कृत का एक छात्र रहा हूँ, किंतु मैंने मेरा मुख्य विषय संस्कृत नहीं रहा। मैं मूलतः अर्थशास्त्र और प्रबंधन का ही छात्र रहा हूँ। मैंने साथ साथ संस्कृत का अध्ययन किया, कुछ स्वाध्याय भी किया और कुछ मैंने वहाँ के विश्वविद्यालयों में जो अलग अलग विश्वविद्यालय के जो प्रोफेसर थे, हमारे कॉर्नेल यूनिवर्स हमारे कॉर्नेल यूनिवर्सिटी में, कोलंबिया यूनिवर्सिटी में और अन्य ही जो विजिटिंग फैकल्टी आते थे ऑक्सफोर्ड, हार्वर्ड इत्यादि से, मैं उनके साथ अध्ययन करता रहा कुछ वर्षों तक। मैंने मूलतः वहाँ पर कुछ भारतीय दर्शन शास्त्र और कुछ पांडुलिपियों का भी मैंने अवलोकन किया। तो इसी इसी दौरान मुझे संस्कृत पढ़ने और कुछ उस पर चिंतन करने का का अवसर मिला। तो यह भूमिका मैं दे रहा हूँ हूँ इसलिए कि मैं आज जो व्याख्यान यहाँ आपके समक्ष उपस्थित करने का प्रयास करूँगा, इसमें मैं कुछ अपने ही अनुभव आपसे आपसे साझा करूँगा कि मैं जब वहाँ गया, यह वर्ष 2011 की बात है, जब मैं वहाँ प्रथम बार गया था, तो मैंने क्या-क्या देखा और संस्कृत जगत में क्या-क्या चुनौतियों का मैंने अनुभव किया, मैं वही यहाँ यहाँ पर आपसे साझा करने आया हूँ। तो जैसा कि मैं कह रहा था कि मैंने वहाँ भारतीय दर्शन शास्त्र का अध्ययन कुछ किया, उसके अतिरिक्त कुछ काव्य ग्रंथों का भी अध्ययन किया जिसमें रामायण आदि हैं प्रमुख। अ, हमारे जो प्रोफेसर्स थे ये विभिन्न विश्वविद्यालयों से थे, कुछ वहाँ के थे और कुछ अन्य जगह से ये विजिटिंग फैकल्टी थे। तो जब मैं पहली बार वहाँ गया था तो सर्वप्रथम तो वहाँ एक परीक्षा होती है संस्कृत की किसी भी कक्षा में आपको बैठने के लिए, जिसमें वो वो ये निर्णय करते हैं कि आप किस लेवल के आप विद्यार्थी हैं। तो हमें वहाँ जब परीक्षा, ये बहुत ही पुरानी बात हो गई अब तो बारह तेरह वर्ष हो गए। मैं जब वहाँ गया तो एक ये प्रोफेसर थी, ये ऑक्सफोर्ड की थी वहाँ पर एक प्रोफेसर, ये मूलतः लैटिन भाषा की ये प्रोफेसर थी, किंतु वो लैटिन, ग्रीक, संस्कृत आदि सभी भाषाओं पर पर उनका था, पकड़ था, कमांड था। तो उन्होंने हमें एक परीक्षा दी थी वहाँ पर, वाल्मीकि रामायण का कोई एक सर्ग था, उसमें कुछ तीस बत्तीस श्लोक थे, वहीं पर उनके समक्ष बैठकर उन श्लोकों का अंग्रेजी अनुवाद करना था। तो ये तो आप देख ही सकते हैं कि संस्कृत पढ़ाने की शैली जो भारत में भी है, दुर्भाग्यपूर्ण कहें या सौभाग्यपूर्ण कहें, अनुवाद ही इसका माध्यम बनकर रह गया है। तो वहाँ भी जो निर्णय करने करने निर्णय करने की जो कसौटी थी वह वह अनुवाद था। तो उन्होंने मुझे अनुवाद का एक कार्य दिया और सामने अपने बैठ करके कहा कि इस तीस बत्तीस श्लोकों का अनुवाद करो अंग्रेजी में। तो ये मैं एक मैं एक आपको ये उदाहरण ही दे रहा हूँ। जब मैंने अनुवाद कर दिया तो उन्होंने उसे देखा, बोला कि यह सब तो ठीक है, शुद्ध है, सिर्फ एक एक जगह पर आप आपने यहाँ पर एक त्रुटि कर दी है। तो श्लोक मैं लिख करके लाया हूँ आज खोज करके, मैं उसे पढ़ देता हूँ। आप सब तो संस्कृत के छात्र रहे हैं, आपको तो बड़ा सरल सरल लगेगा। श्लोक है ये उत्तरकांड का, विभीषणाय च ददौ ये चान्ये ऋक्षवानराः हनुमत प्रमुखा वीरा राक्षसाश्च महाबला। ये पूरे सर्ग के बीच में एक एक ये श्लोक था। तो उन्होंने कहा कि सब तो ठीक है, किंतु ऋक्ष वानराः ये जो पद है इसका आपने अनुवाद ठीक नहीं किया। बोला कैसे? उन्होंने कहा कि जो ऋक्ष शब्द है उसका ये अनुवाद अंग्रेजी में कर रहे थे स्टारी मंकीज या गोल्डन मंकीज। तो हमने कहा कि ये तो बड़ा विचित्र अनुवाद है, इसमें गोल्डन स्वर्ण ऐसा शब्द कहाँ आया? तो उन्होंने कहा कि जो ऋक्ष शब्द है ये ऋक्ष है, जैसे उन्होंने मुझे अमर कोश का उदाहरण दिया, अमर कोश में आया है नपुंसक लिंग में ऋक्ष, नक्षत्रम ऋक्षम भम तारा, जिसका अर्थ तारा नक्षत्र होता है। तो उन्होंने उसी से ले लिया कि ये तारों जैसे जगमगाते वानर हैं, और ऐसा अनुवाद उन्होंने कर दिया। तो ये मुझे बड़ा अटपटा लगा कि यहाँ तो ऋक्ष हम तो सब जानते हैं, हिंदी भाषी जो हैं या अन्य भारतीय भाषाओं के भी जो भाषी हैं, ऋक्ष अर्थात रीछ, और पूरे कांड में या पूरे सर्ग में यहाँ भालुओं का का यहाँ वर्णन है, बंदरों का वर्णन है, जाम जामवंत का वर्णन है। तो इसका तो सामान्य अर्थ है कि ये भालू भालू लिखें, रीछ लिखें।
तो उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, इसका अर्थ कुछ ऐसा होना चाहिए। जब मैंने उन्हें कुछ और प्रमाण दिए, अन्य डिक्शनरी उन, उनके सामने दिखाई, तो वो मान गए। लेकिन मैं सिर्फ ये उदाहरण यहाँ उपस्थित इसलिए कर रहा हूँ कि देखिए बहुत छोटी सी ये बात है, वृक्ष का अर्थ आप रीछ लगाएं या नक्षत्र लगाएं, लेकिन इसमें क्या स्वारसिक है, इसका अनुवाद, कौन सा अनुवाद यहाँ पर पर सरल है। और इसी प्रकार जब अनुवाद में ऐसी ऐसी बातें आती हैं, जब आपके सामने ये ये चॉइस होता है, निर्णय करना होता है कि हम किस किस पद का अनुवाद कैसे करें, तब से इस इस समस्या का प्रारंभ होता है कि आप अनुवाद में जो मूल ग्रंथ है उसके अतिरिक्त भी जाकर अपनी विचारधारा, अपने विचारों को वहाँ पर आप आप प्रस्तुत करने लगते हैं। तो ऐसा मेरे साथ एक बड़ा रोचक प्रसंग वहाँ हुआ था। फिर जब मैंने अनुवाद कर दिया तो उन्हों, उन्होंने मुझे कहा कि आप आप एडवांस्ड लेवल के आप हैं विद्यार्थी, तो आप पीएचडी या एडवांस संस्कृत में आप जाकर आप आप बैठेंगे। तो जब मैं गया वहाँ पर तो देखा कि यहाँ तो कोई भारतीय है नहीं। <laughs> ये जो भारतीय जो छात्र थे वो कुछ थे वो बिगिनर बिगिनर लेवल के वो की वो कक्षाओं में थे। देखा यहाँ पर तीन चार छात्र हैं, कुछ अमरीकी हैं और कुछ कुछ यूरोपियन हैं। और ये छात्र हैं जो किसी कारण उनकी इतनी रुचि है संस्कृत में कि वो दसों वर्षों से ये पढ़ रहे हैं, बारहों वर्षों से ये पढ़ रहे हैं और अभी तक बहुत सारी चीज़ें उन्हें अभी अभी तक नहीं आई है, क्योंकि ये हमारा हमारी ये ये जो संस्कृति है और उसकी जो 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 विरासत है, बहुत कुछ संस्कृत से संबंधित बातें हम बचपन में ही सीख जाते हैं। बहुत सारे ऐसे शब्द हैं, बहुत सारे ऐसे प्रयोग हैं, मुहावरे हैं, लोकोक्तियाँ हैं जो संस्कृत से ही प्रेरित हैं, रामायण महाभारत आदि से हैं। और वो पोलैंड से हैं या रशिया से हैं, उन्हें ये सब सीखने में अधिक समय लगता है। तो जब मैं वहाँ पर था था कक्षा में तो ये तीन चार ही छात्र होते थे। तो जब तीन चार चार छात्र होते हैं तो कोई सेट सिलेबस नहीं होता, कोई सेट सिलेबस नहीं होता। जो पढ़ाना होता है वो अध्यापक या प्राध्यापक और छात्रों के बीच बीच की वो बात है। वो प्राध्यापक पूछते हैं आप क्या पढ़ना चाहेंगे इस सेमेस्टर या इस टर्म में आप क्या पढ़ना चाहेंगे, और छात्र अपने सुझाव देते हैं और जो जो उसमें सहमति बनती है उसे ही पढ़ाया जाता है। तो जैसे मैंने कहा कि मैं वहाँ पर दो तीन वर्षों तक मैंने संस्कृत का अध्ययन किया, तो उसमें एक एक दर्शन ग्रंथ हम पकड़ते थे एक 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 सेमेस्टर। और ये बात तो है कि भले ही उस पूरे संपूर्ण ग्रंथ का अध्ययन नहीं कर पाते थे, ब्रह्मसूत्र के पांच या छह सूत्रों का ही अध्ययन किया, किंतु जितना का भी अध्ययन किया उसका संपूर्ण सारी व्याख्याएं, सारी टीकाएं, उनमें क्या अंतर है, अंग्रेजी में भी जो शोध प्रकाशित हुए हैं इन पर, उन सब का उन उन सब की वो चर्चा और पंक्तिशः पंक्तिशः अध्ययन वो करते थे। तो अध्ययन वहाँ पर ये बात तो है कि बहुत गहन होता है, बहुत समय देते हैं, क्योंकि कोई सेट सिलेबस नहीं है, प्राध्यापक को संपूर्ण स्वतंत्रता है और पढ़ने वाले को भी ये स्वतंत्रता है कि वो क्या पढ़ना चाहते हैं। तो इस तरह से काफ़ी समय अधिक लगता है, बहुत वर्ष लगाते हैं ये लोग पढ़ने में, किंतु जो भी अध्ययन करते हैं बड़ा बड़ा गंभीर और गहन अध्ययन करते हैं। तो ये मैंने वहाँ पर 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 मैंने देखा।
जो मेरे वहाँ पर आचार्य थे, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, लेकिन वो आचार्य बड़े ही प्रसिद्ध हैं, अलंकार शास्त्र के वो बड़े विशेषज्ञ हैं, वो एक वो एक अमेरिकी आचार्य हैं। आपने सुना होगा वेंडी डॉनिगर का नाम, जिनके अनुवाद बड़े चर्चित रहे हैं और उस पर बहुत बहुत कंट्रोवर्सी भी हुई है। वेंडी डॉनिगर के वो प्रमुख शिष्य थे। और एक Sheldon पॉलक का भी आपने नाम सुना होगा, जिनका एक शोध प्रबंध बहुत प्रसिद्ध हुआ है, death of Sanskrit. Death of Sanskrit पता नहीं आप लोगों ने पढ़ा है कि नहीं, उसके अनेक उसमें आर्ग्यूमेंट है, लेकिन उनके जो दो मुख्य जो है बिंदु की एक संस्कृत की मृत्यु हो चुकी है क्योंकि वो सैकड़ों वर्ष पूर्व जैसी थी वैसी आज भी है, तो उसमें कुछ नई प्रगति नहीं हुई, जो भाषा का स्वरूप तब था वो अभी भी है, ये उनका कहना है। और दूसरी बात ये कहते हैं कि जो संस्कृत की जो मृत्यु हुई है बहुत ये सराहनीय बात है, इसका हम स्वागत करते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि Sanskrit is a language of privilege, ये उच्च वर्ग की भाषा है, ये ब्राह्मण समुदाय की ये भाषा है, जो संभ्रांत समुदाय है उसकी भाषा है, तो संस्कृत की जो मृत्यु हो गई ये बड़ी स्वागत योग्य बात है और इसकी वो इसकी वो वो सराहना करते हैं। तो ये दो मुख्य बिंदु हैं कि संस्कृत की मृत्यु क्यों हुई और संस्कृत की मृत्यु क्यों स्वागत योग्य है। और इस शोध प्रबंध में मेरे जो आचार्य थे वो भी उसमें संलग्न थे, तो मैंने जब इसे पढ़ा तो मुझे बड़ा ये लगा कि अच्छा, जो यदि आप कोई विषय विषय आप पढ़ रहे हैं, मान लीजिए आप अंग्रेज़ी पढ़ रहे हैं या आप हिंदी पढ़ रहे हैं, क्या आपको इस यह जानकर प्रसन्नता होगी कि उस विषय की मृत्यु हो चुकी है? पढ़ने वाले ही कहें कि जो मैं विषय पढ़ रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, जिस पर मैंने दस वर्ष शोध किया है, वो उस विषय की मृत्यु हो गई है और ये हमारे लिए बड़े बड़े स्वागत की बात है। तो मैंने उस समय एक श्लोक लिखा था और मैं उसका पहले आपको हिंदी अनुवाद कुछ कुछ मैं बता देता हूँ, फिर मैं फिर मैं आगे चलूँगा। श्लोक ये था कि यदि कोई वैद्य हो और उसे बुलाया जाए कि आप निर्णय करिए कि ये मनुष्य जीवित है या मर गया, और वो वैद्य आए मनुष्य को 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 देखने के लिए, और जितने देर में वैद्य उन वैद्य उनका परीक्षण करें उसी बीच में मनुष्य बोलने लग जाए। <laughs> अगर अगर वो मनुष्य बोलने लग जाए तब क्या वैद्य फिर भी बैठकर सोचेगा कि ये जीवित है कि ये मर गया? नहीं नहीं सोचेगा ना। जब उसके सामने ही ये ये प्रत्यक्ष प्रमाण अगर उपस्थित हो गया कि ये कि ये मनुष्य बोल रहा है, और क्या वो हर्ष करेगा या हर्ष करेगा या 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 शोक करेगा? मनुष्य अगर जीवित है तो वो हर्ष की बात है, वो, वो उसमें हर्ष करेगा। तो मैंने एक श्लोक इसी पर पर एक लिखा था, मृतोयमस्तीति निशम्य वाचम, मृतोयमस्तीति निशम्य वाचम मृतः समुत्थाय वदेद्यदैव, मृतः समुत्थाय वदेद्यदैव, तदा मृतो वाम मृत एष चिंता, तदा मृतो वाम मृत एष चिंता न बाधते वैद्यवरं प्रवीणम, न बाधते वैद्यवरं प्रवीणम, क्योंकि उसकी वह वह फिर चिंता नहीं रही, प्रत्यक्ष प्रमाण उपस्थित हो गया। तो जब मैं वहाँ था और इनके इनके इन्फ्लुएंस में था, जब मैं इनसे पढ़ रहा था, तो मुझे भी ये लगता था कि संस्कृत में आधुनिक कुछ नहीं।
इसमें आधुनिक रचनाएं नहीं हो रही, इसमें जो हो चुका वो भास, भारवी, कालिदास आदि लिख कर चले गए, मुझे पता नहीं था और वो लोग पढ़ाते भी नहीं थे। आधुनिक साहित्य पिछले 200 वर्षों का जो संस्कृत साहित्य है, इस पर उनका अवलोकन बहुत कम था, नहीं जाता था। ये तो बड़े बड़े विचित्र बात है कि एक बार मैं वहाँ पर, क्योंकि वहाँ के पुस्तकालय बड़े बड़े विस्तृत होते हैं, उसमें तो विश्व की सभी की, की लगभग सभी पुस्तकें वहाँ पर उपलब्ध होती है। एक बार मैं पुस्तकालय में था तो मुझे एक ग्रंथ मिला, उस ग्रंथ का नाम था राजनीति शतकम और लिखा हुआ था डॉक्टर निरंजन मिश्र जी, जो आप जानते हैं, बड़े बड़े प्रतिष्ठित कवि हैं संस्कृत के, साहित्य अकादमी पुरस्कार के वो विजेता भी हैं। मुझे ये ग्रंथ मिला तो मैंने ग्रंथ का को थोड़ा खोल कर देखा कि, कि अंदर डेट क्या लिखा है, 2006। तो मुझे लगा कि अच्छा, संस्कृत में आधुनिक काल में भी रचनाएं हो रही हैं। तब मैंने पढ़ा और बहुत ही सरल भाषा, बहुत ही सरस भाषा और प्रासंगिक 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 विषयों पर लिखा गया यह यह एक काव्य था। तब मुझे लगा नहीं, संस्कृत में आज भी रचनाएं हो रही हैं और प्रासंगिक विषयों पर रचनाएं हो रही हैं, तो क्यों ना मैं भी इसमें थोड़ा थोड़ा लिखने का मैं मैं प्रयास करूं। तो तब से ही, बहुत वर्ष नहीं हुए, तब से ही मैंने इसमें कुछ थोड़ा लिखना लिखना प्रारंभ किया, सिर्फ इसलिए कि मैंने ये चुनौती स्वीकार की। अगर ये कहते हैं कि डेथ ऑफ संस्कृत, तो तो मैं स्वयं स्वयं इसमें मैं मैं कुछ लिखना शुरू करूँगा। तो मैं लिख कर कभी कभी अपने आचार्यों को, को आचार्यों को वहाँ पर कुछ मैं दिखाता भी था। जैसे नव वर्ष आया तो नव वर्ष की कुछ बधाई लिखी, तो उनको दिखाया कि देखिए संस्कृत में, तो बोले अच्छा है, अच्छा है, लेकिन उनका मत इससे परिवर्तित नहीं होता, क्योंकि वो कहते हैं कि संस्कृत जो है वो पिछले कई वर्षों से जैसी थी वैसी आज है, इसमें नए प्रयोग नहीं हो रहे। आगे मेरा चिंतन इसमें और भी और भी बढ़ा और संस्कृत में कैसे नए प्रयोग किए जा रहे हैं, नए साहित्यिक पक्षों का इसमें समावेश हो रहा है, अन्य भाषाओं से, विश्व भाषाओं से, ग्रीक से, लैटिन से या आज की यूरोपीय भाषाओं से इनके से, से इनका संवाद हो रहा है, भारत की लोक भाषाओं से, लोक संस्कृति से संस्कृत का कैसे संवाद हो रहा है, इस पर मेरा चिंतन उसमें उसके बाद कुछ कुछ आगे बढ़ा। किंतु यह यह मैं मैं केवल एक उदाहरण स्वरूप आपके सामने उपस्थित करना चाहता था। एक और विचित्र बात मैंने वहाँ क्या देखी कि जैसे हमारी संस्कृत भाषा है, वैसे उनके लिए लैटिन अथवा ग्रीक भाषा है, जो उनकी पारंपरिक सांस्कृतिक विरासत का वो प्रतीक है। और हमारे विश्वविद्यालय में लैटिन के भी प्रोफेसर थे, ग्रीक के भी प्रोफेसर थे। और एक भिन्नता यह थी कि जो ग्रीक अथवा लैटिन के प्रोफेसर थे वो ग्रीक और लैटिन बोलते थे और उसमें मौलिक रचनाएं करते थे, और जो विद्यार्थी आते थे उन्हें ऐसा तैयार करते थे कि वो ग्रीक या लैटिन में लिखें, बोलें, और उसके लिए बड़े प्राइज़, कंपटीशन, अवार्ड होते थे, जो नए नए, जिसे वो कहते हैं ओरेटरी, लैटिन में जो प्रिपेयर किया जाता है एक स्पीच, ओरेटरी। और लैटिन भले ही आम बोलचाल की भाषा नहीं, सामान्य भाषा नहीं है, किंतु उसका ऐसा सम्मान है, जिसे हम लैंग्वेज ऑफ प्रेस्टीज कहते हैं, ऐसा सम्मान है लैटिन का कि हमारी जो डिग्री थी वो लैटिन में में वो प्रकाशित होती थी। अंग्रेज़ी में डिग्री वो नहीं देते, हमें तो बल्कि उसका अंग्रेज़ी अनुवाद करवाना पड़ता है, लैटिन में वो में वो डिग्री लिखते थे। ग्रेजुएशन के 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 समय भी लैटिन भाषा में एक स्पीच होता है या कुछ अनाउंसमेंट्स होते हैं, जो उनकी वो परंपरा है पिछले कई सौ सालों से वो लैटिन को को ऐसा महत्व देते हैं कि जब भी कोई महत्वपूर्ण शैक्षिक या सांस्कृतिक कार्यक्रम हो, वहाँ पर लैटिन को यह सम्मान प्राप्त है कि यह हमारी प्रथम भाषा है, ये हमारी मूल भाषा है और हम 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 इसे वरीयता दें, प्राथमिकता दें। तो यह मैंने देखा। इसके अतिरिक्त वहाँ पर कुछ ऐसे भी प्रोफेसर्स थे जो अन्य भाषाओं जैसे मैंडरिन, चाइनीज़ चाइनीज़ भाषा के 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 ये प्रोफेसर थे। और जो चाइनीज़ भाषा के जो प्रोफेसर थे वो चाइनीज़ धारा प्रवाह बोलते ही थे। जो लैटिन के प्रोफेसर थे वे वे लैटिन बोलते थे। किंतु जो संस्कृत के प्रोफेसर थे उनका ज्ञान तो अच्छा था, किंतु वो संस्कृत के जिसे हम कहते हैं कंज्यूमर, उपभोक्ता, संस्कृत साहित्य के उपभोक्ता वो नहीं थे। न वो संस्कृत को वो आप को वो अपने आम बोलचाल में उसका वो प्रयोग करते थे। ये बड़ी दुविधा की बात है कि वहाँ पर और कुछ सीमा तक यहाँ पर भी संस्कृत को पढ़ाने और पढ़ने का माध्यम अनुवाद बनकर रह गया है। और इससे कैसे हम बाहर निकलें, ये यह एक विचारणीय बात है कि संस्कृत में मौलिक चिंतन हो, संस्कृत ग्रंथों को हम संस्कृत के माध्यम से हम पढ़ें और और जो हमारे संस्कृत में उस समय के जो लेख हैं या उस समय के जो ग्रंथ हैं, उनकी विचारधारा को अच्छा को भली भांति समझने के लिए हमें संस्कृत के माध्यम से ही उस ग्रंथ में प्रवेश करना पड़ेगा। यह यह मेरा एक एक इस पर चिंतन है। तब मैंने वहाँ पर यह भी देखा कि जो संस्कृत के साथ साथ प्राकृत भाषा के भी वहाँ पर कुछ विद्वान थे। संस्कृत के साथ प्राकृत को वो ऐसे प्रस्तुत करते हैं कि ये दोनों एक दूसरे की की विरोधी भाषाएं हैं। एक एक और आपका वैदिक धर्म या ब्राह्मण धर्म हो गया और दूसरी ओर आपका बौद्ध, जैन या श्रमण श्रमण परंपराएं हो गई। और जब भी आप संस्कृत की बात करें कि संस्कृत में ऐसा है या संस्कृत ये तो मूलतः संस्कृत से आया है, तो नहीं नहीं नहीं, हमारे पास तो ये एक अलग परंपरा है, ये ये, ये श्रमण परंपरा है जिसमें यह सब यह सब प्राकृत से आया है। तो इस पर इस पर हमारा एक बार वहाँ विवाद हुआ था कि यह शब्द, कोई एक शब्द था, यह मूलतः संस्कृत का है या प्राकृत का है। ऐसा नहीं है कि नहीं है कि सारे शब्द संस्कृत के ही हैं, अनेक शब्द प्राकृत भाषा से भी संस्कृत में आए हैं और आज भी आते हैं, विदेशी भाषाओं से भी आए हैं। किंतु यह यह हमें तो स्वीकार करना पड़ेगा कि प्राकृत की जो आत्मा है या प्राकृत का जो मूल है वह संस्कृत ही है। और यह मैं नहीं कह रहा, ये पहले भी लोग लोग इसे इसे स्वीकार करते थे। प्राकृत के जो प्रमुख वैयाकरण हुए हैं हेमचंद्राचार्य जी, उन्होंने कहा कि यह जो प्राकृत में जो प्रकृति शब्द है वह संस्कृत है।
क्योंकि यह प्रकृति से आया है इसलिए इस, इसका नाम हम हम प्राकृत कहते हैं। इसी प्रकार अन्य भी जो वैयाकरण हुए उन्होंने कहा कि प्राकृत की जो योनि है, जो मूल है, वह संस्कृत है। तो इस पर एक बड़ा वह मैं, मैं कहूँगा इसे कृत्रिम विवाद खड़ा करने का वो कभी-कभी प्रयास करते हैं कि जो संस्कृत परंपरा है उसके साथ-साथ एक प्राकृत परंपरा भी है और इसे इसीलिए हम दोनों को समान समान वरीयता दें। तो जैसे मैं अभी कुछ आपको बताऊंगा, ये एक मैंने इसे कुछ डॉक्यूमेंट किया है, कुछ इस पर आर्टिकल्स भी मैंने लिखे हैं ये इंडिक इंडिक एकेडमी के के पोर्टल पर। इसे कुछ बायस के ऐसे इंसिडेंट्स हैं जो मैंने यहाँ पर पर, पर एक एक डॉक्यूमेंट किए हैं। जैसा मैं पहले कह रहा था कि संस्कृत पढ़ने वाले अधिकतर लोग वहाँ विदेशी मूल के हैं, भारतीय नहीं, यूरोपीय हैं या तो अमेरिकी हैं। संस्कृत के अतिरिक्त भी ये प्रोफेसर्स कुछ अन्य विषय पढ़ाते हैं जिसे भारतीय मूल के या तो भारतीय जो भारत से गए हैं या वहीं के रहने वाले जो हैं भारतीय वो उसे पढ़ते हैं। और ये कैसे हैं, जैसे मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। जो प्रोफेसर एडवांस संस्कृत पढ़ा रहे हैं वही प्रोफेसर एक और फर्स्ट ईयर के के कोर्स पढ़ाते हैं जिसका नाम है महाभारता द इंडियन एपिक. महाभारत पर अंग्रेजी में में, में है वो है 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 ये पूरा कोर्स, और संस्कृत इसमें नहीं पढ़ाते, ये संपूर्णतः अंग्रेजी में पढ़ाते हैं। अच्छा, ये कोर्स, इस कोर्स को लेने के लिए बड़ी उत्सुकता रहती है जो भी वहाँ भारतीय मूल के हैं या जो वहाँ एक दो पीढ़ी पूर्व से वहाँ पर हैं विद्यमान, उनमें रहता है कि हम अपने सांस्कृतिक विरासत, सांस्कृतिक जड़ों को हम यहाँ पर खोजें, पहचानें। इसलिए वो ये कोर्स लेते हैं कि अच्छा है, महाभारत की हम इसमें कुछ कहानियाँ सीखेंगे, भगवान कृष्ण का यहाँ पर होगा वर्णन होगा, ये सब हम हम वहाँ जाकर सीखेंगे। ऐसे ऐसी विचारधारा के साथ भारतीय मूल के या या हिंदू मतावलंबी लोग वहाँ उस कोर्स को लेते हैं। किंतु वहाँ क्या होता है कि कोर्स को जो पढ़ाते हैं वो हिंदू नहीं होते, भारतीय नहीं होते और भारतीय विचारधारा से वो से वे प्रेरित भी नहीं होते। जबकि अन्य धर्मों के जो कोर्सेज वहाँ पर पर कुछ पढ़ाए जाते हैं, बाइबल हो अथवा कुरान हो या कोई भी हो, वो उनके धर्म के मतावलंबी ही वहाँ पर उसे प्रस्तुत करते हैं। जो चर्च में गए हैं, जो जो सेमिनरी से जो पढ़ कर आए हैं, जिन्होंने पंद्रह पंद्रह वर्ष चर्च की सेवा की है, वे ही लोग विद्वान होते हैं बाइबल के और आकर उस पर अपना वक्तव्य देते हैं। जबकि संस्कृत पढ़ाने वाले वो तो मुझे स्वयं कहते थे कि मैं तो नास्तिक हूँ, मैं मैं ईश्वर में मैं विश्वास नहीं रखता और आप पढ़ा रहे हैं भगवद गीता। तो यह एक बड़ी विडंबना है कि अन्य धर्मों के ग्रंथों को पढ़ाने वाले जो लोग हैं वो उस धर्म के मतावलंबी हैं, जबकि संस्कृत को पढ़ाने वाले अथवा हिंदू धर्म के ग्रंथों को जो पढ़ाने वाले लोग हैं वो हिंदू धर्म के यदि यदि विरोधी नहीं है तो कम से कम हिंदू धर्म के ये कि ये के के प्रति सौहार्दपूर्ण भाव भी नहीं रखते।
तो अब इसमें क्या होगा कि जब ये जब इस तरह के course Mahabharata the Indian epic पढ़ाया जाएगा, पढ़ने वाले जो हैं उन उन्हें उनका संस्कृत में ज्ञान नहीं, संस्कृत में उनकी गति नहीं है, संस्कृत ग्रंथ का वो मौलिक अवलोकन चिंतन नहीं कर सकते। जो भी पढ़ाएंगे वो प्रोफेसर पढ़ाएंगे और अपने अनुवाद के माध्यम से वो पढ़ाएंगे, और पढ़ने वाले भी सब कुछ अंग्रेज़ी के माध्यम से ही पढ़ेंगे। अनुवाद क्या होगा? अनुवाद भी वही होगा जो प्रोफेसर को पसंद है। जो अनुवाद वो वो चुनेंगे वही लोग पढ़ेंगे। उसके अतिरिक्त तो कोई तीन चार अनुवाद पढ़ने का समय भी नहीं है, ना उनको रुचि होती है कि इसका और भिन्न प्रकार से क्या अनुवाद किया गया है। अभी मैं एक एक वक्तव्य देख रहा था, श्री नित्यानंद मिश्र जी को आप जानते होंगे, उनका एक उनका एक वक्तव्य था कि पिछले लगभग सौ वर्षों से महाभारत के किसी एक श्लोक का जो अनुवाद हुआ है वो बिल्कुल विपरीत हुआ है, और श्लोक को जो प्रारंभिक संस्कृत भी जो जानते हैं वो पढ़ेंगे तो लगेगा कि नहीं, इस श्लोक का अनुवाद ऐसा नहीं है। और चूंकि किसी एक ने आज से सौ वर्ष पहले इसका अनुवाद एक एक प्रकार से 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 कर दिया, उसके बाद आने वाले सभी विद्वान उसी उस श्लोक को उसी प्रकार से वो देखते रहे। तो ये तो अनुवाद में होता है, जो पहले परंपरा जो बन गई, जो पहले परिपाटी बन गई, आने वाले लोग उसी उसी का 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 अनुपालन करते हैं। तो अनुवाद भी वही चुनेंगे, और अनुवाद में से भी वो इतना मोटा ग्रंथ है महाभारत, तो अनेक अनेक वॉल्यूम्स में है, सब कुछ नहीं पढ़ाएंगे, कुछ सेक्शंस पढ़ाएंगे, और सेक्शन वो पढ़ाएंगे जो उनकी रुचि का हो। अब आप सोचिए कि महाभारत में या मैंने कई वर्ष लगाकर, पाँच या छः वर्ष लगाकर मैंने महाभारत के प्रत्येक श्लोक को मैंने पढ़ा, पंक्तिशः उसका मैंने अध्ययन किया है। और यदि आप प्रोफेसर हैं, आपको महाभारत अगर आपको पढ़ानी है, आप उसमें से सबसे जो अधिक ज्वलंत जो है विषय, जो सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल है विषय, उसे आप वहाँ पर आप पर आप लोगों के समक्ष आप उसे प्रस्तुत करेंगे। तो द्रौपदी के के वहाँ पर पांच पति, अथवा चीरहरण का जो वृत्तांत है, अथवा ये जो कर्ण कर्ण के साथ जो तथाकथित अन्याय हुआ सूतपुत्र होने के कारण, ये सारी चीज़ें चुन चुन कर, प्रत्येक पर्व से चुन चुन कर ये आपके समक्ष वे वे प्रस्तुत करेंगे। जबकि महाभारत में इसके अतिरिक्त बहुत कुछ है, बहुत सारे बहुत सारी लघु कथाएं हैं, बहुत सारे इसमें धर्मोपदेश हैं, व्याख्यान हैं, बहुत सारे विवाद हैं जो आपस में हुए हैं लोगों के बीच में कि धर्म का तत्व क्या है, इस इस स्थिति में हमें हमें कैसा कर्म करना चाहिए। ये सब ये सब जो इंटेलेक्चुअल आर्ग्यूमेंट्स जो हैं, इसे नहीं इसे नहीं प्रस्तुत करेंगे, जो जिसे हम कहते हैं जो सबसे अधिक जो ज्वलंत हैं, जो लोगों को रुचिकर रखे, जो लोगों को रुचिकर लगेंगे, वो वहाँ प्रस्तुत करेंगे। तो जैसे आप तो सभी जानते हैं द्रौपदी चीरहरण जो सभा पर्व में है, उसमें बहुत लोगों ने बहुत कुछ उसमें कहा है, और यदि उसे वहाँ पर प्रस्तुत कर दिया जाए, जैसे रामायण से अगर आप रावण द्वारा कहे गए श्लोकों को अगर आप प्रस्तुत करें और कहें कि ये तो रामायण की ये वाणी है, ये तो सत्य नहीं है।
बल्कि पूरे पूरे प्रसंग का तो खलनायक है रावण, उसी प्रकार पूरे प्रसंग का जो खलनायक कर्ण या दुर्योधन आदि हैं, उसकी वाणी को आप ऐसे प्रतिष्ठित करें कि ये पूरी ग्रंथ की ये वाणी है, ये तो सम्यक नहीं। तो इस इस प्रकार उसे उसे वहाँ पर प्रस्तुत करेंगे। अच्छा, अब इसका इवैल्यूएशन कैसे होगा? इस इस पूरे कोर्स में जब इस प्रकार से यह पूरी भूमिका बन गई तो इवैल्यूएशन क्या होगा कि आपको कुछ टॉपिक्स दिए जाते हैं, कुछ कुछ विषय दिए जाएंगे और उस विषय पर आपको अपना एक ऐसे लिखना होगा, दस पृष्ठों का, बीस पृष्ठों का। टॉपिक्स भी प्रोफेसर चुनेंगे और टॉपिक्स भी जो होगा वो कुछ इस तरह का होगा कि ये जो मूल ग्रंथ हैं आज से अनेक सहस्त्र वर्ष पूर्व लिखे गए हैं, उस समय के समय का जो परिप्रेक्ष्य था वो कुछ भिन्न था, उस समय की जो प्रासंगिकता थी वह कुछ भिन्न थी, उसे वह किस प्रकार आज के परिप्रेक्ष्य से जोड़कर वह वह उसमें देखेंगे। तो जैसे कि एक टॉपिक दिया जाएगा, क्या महिलाएं संपत्ति हैं द्रौपदी के द्रौपदी के के, के परिप्रेक्ष्य में। अब आज आज के परिप्रेक्ष्य में तो हम उससे हम उसका सीधा उत्तर देंगे कि नहीं, ऐसा नहीं है, किंतु उस समय इस पर कुछ विवाद था और उसी विवाद को बड़े ये अतिशयोक्ति के साथ आज यदि हम प्रस्तुत करें तो वो प्रासंगिक नहीं होगा। तो इस इस प्रकार का कुछ वहाँ प्रकल्प चलता है कि प्राचीन ग्रंथों को आ, मैं नहीं कहूँगा कि कि ये सब कुछ इंटेंशनल है, सब कुछ वो जानबूझकर वो करते हैं, किंतु कुछ उनकी अपनी बायसेस हैं, अप, अपने कुछ पूर्वाग्रह हैं जो उसमें परिलक्षित हो हो जाते हैं। इन सब का प्रभाव ये पड़ता है कि मुझे उस कक्षा में मैं नहीं था, किंतु उस कक्षा के जो कुछ विद्यार्थी थे वे मेरे पास एक बार आए कि बोले कि आ, मैंने तो सोचा था कि भगवान कृष्ण एक बहुत बहुत अच्छे पुरुष हैं, बड़े जननायक हैं, किंतु महाभारत पढ़ने के बाद तो मेरा उस मेरा उनसे उनसे संपूर्ण विश्वास ही उठ गया। अब मैं कभी भगवान कृष्ण का मैं अब कि कि मैं अब पूजा नहीं कर सकती, पूजा नहीं कर सकता। तो ये बात है, क्योंकि एक सेमेस्टर आपको ऐसा पढ़ाया गया कि भगवान कृष्ण तो बड़े चतुर थे, लोगों को मैनिपुलेट करते थे अप, अप, अपनी कार्य की की सिद्धि के लिए, और उन उन उनका जो दिव्यत्व है वो उसमें परिलक्षित नहीं हुआ, तो आपकी विचारधारा संपूर्ण संपूर्णतया परि, परिवर्तित हो जाएंगी। यही लोग अपने अपने माता पिताओं के पास जाएंगे, अपने अपने घर में बोलेंगे ये क्या है, तुम कृष्ण की क्यों उपासना करो, कृष्ण की तुम ये कि तुम ये पूजा क्यों कर रहे हो, कृष्ण तो ऐसे नहीं थे, ये तो बड़े कपटी कपटी थे। तो इस इस प्रकार जाने अनजाने एक एक ही वर्ष के दौरान में आपकी संपूर्ण विचारधारा का ये परिवर्तन कर सकते हैं। जो आपके धर्म का जो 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 आधारशिला है उस उसे ही ये ठेस ठेस पहुंचा सकते हैं। तो मैंने यह यह कक्षा नहीं ली थी, किंतु मैं जिन लोगों को मैं जानता हूँ उन्होंने उन्होंने इस कक्षा में में पढ़ा था और उनके उनके ऐसे अनुभव रहे। एक और कक्षा में मैं था जिसमें भारतीय दर्शन शास्त्र के कुछ ग्रंथों का मैंने अध्ययन किया। भगवद गीता भी उसमें एक ग्रंथ था। भगवद गीता के विषय में आचार्य का यह मत था, मैं इसे यहाँ लिख करके लाया हूँ, मैं उसे कोट करूँगा। उन्होंने कहा था कि Bhagavad Gita is a manual of casteist morality. इसमें जातिवाद से से प्रेरित जातिवाद से प्रेरित नैतिकता है, जातिवाद से प्रेरित नैतिकता का पाठ पढ़ाया गया। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा कि अर्जुन को जो है वो यही उपदेश दिया कृष्ण ने कि जो तुम्हारा वर्ण है, क्षत्रिय वर्ण है, क्षत्रिय वर्ण के उचित जो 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 कर्म है तुम उसे करो, भले ही उसे करने में तुम्हारे कुल का नाश हो जाए, शत्रुओं का नाश हो जाए, बहुत रक्तपात हो, सम, संपूर्ण मानवता पर ही संकट खड़ा हो जाए, किंतु जो तुम्हारा जातीय आधार पर जो निर्धारित कर्म है तुम उसका निर्वहन करो। ये उनका मत था। अच्छा, एक और आप आप इसे रखें और दूसरी ओर जो जो क्रिश्चियन फिलॉसफी में जो पढ़ाया जाता है जस्ट वॉर थ्योरी, नैतिकता के आधार पर लड़े गए युद्ध की एक थ्योरी है जो से जिसे वो पढ़ाते हैं। इसमें इनकी इनकी बड़ी परंपरा है, बहुत पुरानी परंपरा है जो जो पाश्चात्य दर्शन शास्त्र में हमें हमें मिलती है। तो एक ओर पढ़ाया जा रहा है कि भगवद गीता में जातीय आधारित नैतिकता है और दूसरी ओर ये पढ़ा रहे हैं कि हमारे क्रिश्चियन फिलॉसफी में जस्ट वॉर थ्योरी है जो कि जिसकी हमारी पुरानी परंपरा है। तो मुझे इस इस कक्षा में के, के अंत में एक पेपर प्रस्तुत करना था जिसमें मैं कुछ अपना मौलिक चिंतन वहाँ पर प्रस्तुत करता। तो मैंने क्या किया कि मैंने सोचा कि जस्ट वॉर थ्योरी जो ये कहते हैं हमारी हमारी फिलॉसफी है, क्या हमारे अपने ग्रंथों में इसका कुछ वर्णन है, हमारे अपने ग्रंथों में इसका कुछ कुछ तत्व पाए जाते हैं? और मुझे अनेक अनेक ऐसे उदाहरण मिले स्मृति ग्रंथों में, मनुस्मृति में, यहाँ तक कि भगवद गीता की जो मधुसूदन सरस्वती की जो व्याख्या है उसमें भी युद्ध कब लड़ना चाहिए, कब युद्ध नैतिक होता है, आ, कब युद्ध न्यायपूर्ण होता है या धार्मिक होता है, इस इस पर बहुत गहन चिंतन हमारी परंपरा में भी हुआ है। ऐसा नहीं है कि ये सब उनकी परंपरा में है। और इन इस चिंतन से हम क्या-क्या तत्व निकाल कर आज के दिन में प्रस्तुत कर सकते हैं, इस पर मैंने एक वहाँ शो, शोध शोध प्रबंध लिखा था जो मैंने उस मैं, मैंने मैंने उनके सामने यह यह प्रस्तुत किया। तो यद्यपि उन्होंने इसे स्वीकार कर लिया, किंतु वो फिर फिर भी इस बात पर पर डटे रहे कि are you trying to fit modern interpretations into ancient text. उन्होंने कहा कि कि उन्होंने कहा कि फिर भी जो भगवत गीता है वह वह फिर भी जातीय जातीय नैतिकता का एक ग्रंथ है और जो तुम लिख रहे हो वह वह तो आधुनिक आधुनिक विचारधारा को तुम उस पर थोप रहे हो। मैंने तो उस मैंने तो शोध प्रबंध में यह लिखा था कि देखिए एक पुरानी परंपरा है जिसमें भगवत गीता या एक युद्ध में जो नैतिक मूल्य होते हैं उनकी रक्षा कैसे की जाए इस पर।
फिर भी वो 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 इस पर नहीं माने। इस पर मैं मैं ये भी कहना चाहूँगा कि एक पीवी काने का जो बृहद ग्रंथ है हिस्ट्री ऑफ ऑफ धर्मशास्त्र, उस पर उसमें भी एक सेक्शन है जिसमें जस्ट वॉर थ्योरी का का बृहद वर्णन किया गया। तो ऐसा नहीं कि कि मैं प्रथम बार कर रहा हूँ। हमारे भारतीय दर्शन में भी जो आधुनिक चिंतक हुए हैं वो हैं वे भी इस पर कार्य कर चुके हैं और इस पर विशद अध्ययन कर चुके हैं। अ, इसके अतिरिक्त मैं एक और बात यहाँ पर उपस्थित करूँगा आपके समक्ष, जो आजकल बड़ा प्रचलित है, यह पाणिनीय व्याकरण पर जो कुछ नए जो शोध हुए हैं उस पर बड़ा विवाद है, मैं उस विवाद में नहीं पड़ूंगा। किंतु एक जो अंतर है भारतीय लेखन अथवा भारतीय शोध और पाश्चात्य शोध में, जिसे हमें भली भांति समझ लेना चाहिए, वह है भाषा का अंतर। किस हम अपने शोध को किस प्रकार प्रस्तुत करें और पूर्वाचार्यों से या पूर्व के जो अध्येता हुए हैं, पूर्व के जो आचार्य हुए हैं, उनसे हम किस प्रकार सहमति अथवा असहमति को व्यक्त करें, इस पर भारतीय और पाश्चात्य लेखन में और शोध में बड़ा मतभेद है। जैसे मैं कुछ उदाहरण लिख कर लाया हूँ, अगर वहाँ पर कोई शोधकर्ता ऐसा लिखे कि A B C is incorrect या X is position is illogical, he और she is is mistaken, किसी को अगर हम हम बताएं कि इसके इसके पोजीशन में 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 कुछ दोष है अथवा कुछ कुछ त्रुटियां हैं, तो ये उस उसे वहाँ नकारात्मक दृष्टि से से नहीं देखा जाता, बल्कि इसकी सराहना करते हैं। यदि आप अपने अ, अ, यदि आप अपनी विचारधारा को या अपने वक्तव्य को तथ्यों से पुष्ट करें, प्रमाण सहित उपस्थित करें, तो उसकी बड़ी सराहना करते हैं। किंतु हमारे लेखन, जब हम हम ऐसे शोध ग्रंथों को जब हम पढ़ते हैं यहाँ पर पर भारत में, तो हमें लगता है कि ये तो अच्छा नहीं किया, ये तो बड़े-बड़े पूर्वाचार्य हुए हैं, इनके प्रति यह यह असम्मान की भावना है, अनादर का यहाँ भाव उपस्थित हो रहा है, तो उसे वैसे परिप्रेक्ष्य में नहीं देखना चाहिए। वहाँ के जो शोधकर्ता हैं अथवा अध्येता हैं, उनकी भाषा ही ऐसी है। तो हम जब उनके ग्रंथों को जब पढ़ें तो उनके ग्रंथों को हम उसी कॉन्टेक्स्ट में पढ़ें, उसी संदर्भ में हम में हम पढ़ें जिस संदर्भ में में वो में वे लिख रहे हैं। ऐसा नहीं है कि हम उनके संदर्भों को या को जैसा है वैसे ही हम कॉपी करें अथवा उनका अनुकरण करें, ऐसी आवश्यकता नहीं, किंतु उससे हमारी भावनाओं को ठेस भी ना पहुंचे, इसलिए मैं आपको ये को, को ये को ये बात बता रहा हूँ। अनेकानेक स्थानों पर मैं मैंने वहाँ पर देखा कि बड़े-बड़े जो विचार विचार विचारक हुए हैं प्राचीन काल के, प्लेटो हो, एरिस्टोटल हो, इनकी कड़ी से कड़ी आलोचना वे करते हैं और निंदा भी करते हैं, किंतु उसे वो कोई बड़ी बात नहीं समझते और इससे जो आपके आर्गुमेंट का जो तथ्य है, जो मूल है, उससे उनका ध्यान नहीं भटकता। तो मैं इसमें कुछ कुछ लिख कर लाया हूँ, एक आध जो एक जे ए एफ रूट बर्जन हुए हैं, उन्होंने अष्टाध्यायी का का अंग्रेज़ी अनुवाद किया है और उन्होंने अष्टाध्यायी के अंग्रेज़ी अनुवाद में ये लिखा है, Patanjali's opinions can never replace our independent judgement regarding the interpretation of Panini. और वे आ, वे आगे लिखते हैं, Patanjali can only act as a guide to be critically followed, not as the final authority regarding the interpretation of the Ashtadhyayi. तो ये हमें बड़ा अटपटा लग सकता है और इसमें कुछ अनादर या असम्मान की भावना हम हम देख सकते हैं, किंतु जब ऐसे कुछ कुछ वाक्य हमें वहाँ से अगर मिले तो उसमें हमें अनादर नहीं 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 खोजना चाहिए। यदि यदि वे अनादर करने का प्रकल्प रखते तो इससे बहुत कुछ अधिक कर सकते और उससे महती क्षति पहुंचती। तो यह एक भाषा में क्या अंतर है, मैंने वहाँ पर जो जो देखा वो मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करता हूँ। संस्कृत को सीखने का मूल साधन संस्कृत ही होना चाहिए और अनुवाद जहाँ भी किया जाए उस अनुवाद और मूल के के बीच का जो अंतर है वह कम से कम होना चाहिए। तो हमारी भारतीय भाषाएं जो हैं, जो सारी प्राकृत से ही उद्भूत हैं, उन भाषाओं में ये क्षमता है कि संस्कृत के तत्वों को सौ प्रतिशत नहीं तो सत्तर प्रतिशत, पचहत्तर प्रतिशत यथा यथास्थिति उस उसे ढाल सकें। किंतु जैसे जैसे आप संस्कृत मूलक भाषाओं से दूर होते जाएंगे, अंग्रेज़ी, फ्रेंच, जर्मन आदि की ओर जाएंगे, वैसे वैसे संस्कृत के तत्वों का यथास्थिति अनुवाद करने की जो क्षमता है वह वह घटती जाएगी। इसलिए यथासंभव आप संस्कृत का अध्ययन संस्कृत के ही माध्यम से करें और जब संस्कृत का अध्ययन अंग्रेज़ी के माध्यम से से आप करते हैं तो उस अंग्रेज़ी के ग्रंथ को या उस उस अंग्रेज़ी के अनुवाद को आप एक स्वतंत्र ग्रंथ के रूप में आप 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 स्वीकार करें। जैसे कि यदि महाकवि भास का अगर नाटक है, उस नाटक को आप संस्कृत में आप पढ़ें, यदि उसका अनुवाद कर दिया गया आज से सौ वर्ष पूर्व, तो उस अनुवाद को आप एक स्वतंत्र ग्रंथ के रूप में आप स्वीकार करें कि आज से सौ वर्ष पूर्व या डेढ़ सौ वर्ष पूर्व जब भारत स्वतंत्र नहीं था और यहाँ पर कॉलोनियल विचारधारा थी, तो उससे प्रेरित होकर अनुवादक ने कैसा अनुवाद किया और शब्दों का का चयन उसमें कैसा है, भावों भावों की अभिव्यक्ति उसमें कैसी हुई है, इसकी भिन्नता आप उसमें देख सकते हैं। तो इसी प्रकल्प में जिस संस्था के साथ मैं जुड़ा हुआ हूँ, इंडिक एकेडमी, हमारा यह नया एक प्रकल्प है, पिछले कुछ वर्षों वर्षों से आप हो सकता है उससे परिचित हो, उसका नाम है इंडिका क्लासिकल लाइब्रेरी। इसमें हमारा यह यह उद्देश्य है कि आज से डेढ़ सौ वर्ष पूर्व या दो सौ वर्ष पूर्व जो हमारे बृहद ग्रंथ हैं, जैसे अर्थशास्त्र या काव्यालंकार या अन्य भी जो कोई ग्रंथ हैं, इनका अनुवाद किया गया और वो कॉलोनियल टाइम्स में इनका अनुवाद किया गया।
आज इनका हम रीट्रांसलेशन करें, पुनः अनुवाद हम इनका आज करें जो आज के लिए प्रासंगिक हो, और हम भारतीय होकर इसी परंपरा इसी परंपरा में में जन्मे हुए, इसी परंपरा के संवाहक होकर इनका पुनर्अवलोकन करें जो पुराने अनुवाद का, और और उन्हें उन्हें पुनः अनुदित करें। ये हमारा एक एक प्रकल्प है। आप अभी से हम, मुझे लगता है अगले वर्ष ही अर्थशास्त्र पर इस पर एक बृहत कार्य हुआ है, अनेक वॉल्यूम्स में ये प्रकाशित होने वाला है। आप इसे इसे अवश्य आप आप देखेंगे, jnu में भी हो सकता है आपको यह यह प्राप्त हो जाए। और आप उस अनुवाद की आप समीक्षा करें और उसकी तुलना करें जो पुराने अनुवादों से, जो अंग्रेज़ों ने किया, और आप उसमें पाएंगे कि अनेक शब्दों का जो चयन है वह बदल गया है। और एक जो ने, एक जो जो नया कॉन्सेप्ट है अनट्रांसलेबल्स और नॉन ट्रांसलेबल्स, संस्कृत के शब्दों का जब आप, का जब आप अनुवाद करते हैं तो उसमें अनेक शब्दों का आप अनुवाद न करें, उन्हें यथास्थान यथा यथा स्थिति आप उसे स्वीकार करें। जैसे कि धर्म, कर्म, आत्मन, ब्रह्मन, इन शब्दों का अनुवाद जो पहले लोग करते थे, आज आज पाश्चात्य जगत में और भारतीय शोध संस्थानों में भी यह स्वीकृति है कि इन शब्दों का अनुवाद अंग्रेजी में नहीं किया जा सकता। इसलिए जो भी इन ग्रंथों को को पढ़ रहे हैं, मनुस्मृति, अर्थशास्त्र आदि, वो इन शब्दों को यथा स्थिति स्वीकार करें। तो इसी प्रकार मैं मैं इस इस प्रकल्प के साथ जुड़ा हुआ हूँ और अनुवाद में में क्या-क्या समस्याएं होती हैं, इससे सभी संस्कृत अध्येताओं को अवगत रहना चाहिए। इसी इसी के साथ मैं अपनी वाणी को यहाँ विराम देता हूँ। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
गुरु जी, अमेरिका में संस्कृत शिक्षण की जो विशेषताएं हैं और जो हमारे द्वारा अनुकरण योग्य हो सकती हैं, ऐसी कुछ विशेषताओं के बारे में।
जी जी बिल्कुल है। मुझे लगता है भारत में जो शिक्षा होती है वह बहुत गहन और गंभीर होती है, किंतु अमेरिका में जो शोध होता है वो बहुत उत्कृष्ट होता है। तो हमारी शिक्षा के साथ साथ उनकी शोध पद्धति को को यदि आप मिश्रित कर दें तो वो एक मेरे मेरे अनुसार वह वह एक आदर्श शिक्षा प्रणाली हो सकती है। तो शोध में वे क्या करते हैं कि अपना दायरा सीमित रखते हैं। किसी एक ग्रंथ पर, किसी एक ग्रंथ के के एक भाग पर कोई एक वर्ष, दो वर्ष भी शोध करते हैं। और जब भी शोध करते हैं तो मैंने कुछ यद्यपि उदाहरण दिया कैसे पक्षपात इसमें परिलक्षित होता है, किंतु निक्ष निष्पक्षता के साथ शोध करने का वो प्रयास करते हैं। शोध के साथ साथ अन्य भाषाओं में प्रकाशित, अंग्रेज़ी की इतर भी जो भाषाएँ हैं, फ्रेंच, जर्मन में भी बहुत संस्कृत पर हुआ है रिसर्च, जो उनसे पूर्व जो कुछ हो चुका है उस सब का अवलोकन करते हैं। ऐसा नहीं कि यदि आप संस्कृत के किसी विषय पर आप अध्ययन कर रहे हैं तो केवल संस्कृत परंपरा में जो लिखा गया है सिर्फ उसका उसका आप आप अध्ययन करें। आप उसी ग्रंथ पर अन्य भाषाओं में जो लिखा गया है उसका भी आप अध्ययन करें और पाश्चात्य दर्शन शास्त्र में जो उसकी समतुल्य या समकक्ष जो है विषय उसका भी आप आप संपूर्ण अध्ययन करें और इसके बाद ही वे शोध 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 करते हैं। तो इसमें निष्पक्षता रहती है और कुछ हद तक निर्भीकता भी रहती है कि ऐसा नहीं है कि जो पहले लिख दिया गया वो सत्य ही है। ये हमारी क्षमता है, हम हमारे पास ये बौद्धिक सामर्थ्य है कि हम उसे कुछ चुनौती दें। हाँ, यदि आप चुनौती दे रहे हैं तो आपका जो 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 पक्ष है वो परिपुष्ट होना चाहिए, उसमें प्रमाण उपस्थित होने चाहिए और किस वस्तु की प्रामाणिकता है और किस वस्तु की प्रामाणिकता नहीं है, इसे वे खुले मन से वे स्वीकार करते हैं। जैसे अब भारत में और जो परंपरागत संस्कृत अध्येता हैं उनको आप कहें कि अमुक ग्रंथ का अमुक भाग प्रक्षिप्त है तो उसे नहीं स्वीकार करते लोग यहाँ पर। अनेक लोग, कुछ लोग करते भी हैं, किंतु प्रक्षिप्तवाद को का का बड़ा उपहास करते हैं कि नहीं नहीं कुछ भी प्रक्षिप्त नहीं है। किंतु जो सच्चाई है वो ऐसी नहीं है। सच्चाई ये है कि जो पांडुलिपियां हमें प्राप्त हुई हैं किसी भी एक ग्रंथ की, महाभारत की, रामायण की, अलग-अलग प्रांतों से, अलग-अलग क्षेत्रों से बड़ी भिन्न पांडुलिपियां हमें प्राप्त हुई हैं। और जैसे किसी भी चौखंबा ने या गीता प्रेस गोरखपुर ने जो भी छापा है वो दो या तीन पांडुलिपियां पांडुलिपियों को मिलाकर छापा है। तो ये आपके ऊपर है ना कि आप किस किन किन पांडुलिपियों को आप को आप चुनते हैं। यदि आप किसी अन्य पांडुलिपि को आप चुनेंगे तो उसमें वो प्रसंग होगा ही नहीं, या या किसी और और तरह से होगा।
अधिकतर सर मैंने सुना है कि जो द्रौपदी प्रसंग है, द्रौपदी का वस्त्र हरण, वो अधिकतर पांडुलिपियों में है ही नहीं।
हाँ, नहीं, द्रौपदी द्रौपदी के वस्त्रहरण में अभी मैंने राधा वल्लभ जी का एक व्याख्यान सुना था, बड़ा उसमें रोचक बात थी कि द्रौपदी के वस्त्र हरण के बाद जो श्री कृष्ण आते हैं उन्हें बचाने के लिए, अनेक पांडुलिपियों में यह है नहीं, अनेक पांडुलिपियों में यह है कि आ, कि दुशासन ने वस्त्र हरण का प्रयास किया, किंतु द्रौपदी में ऐसी शारीरिक क्षमता थी कि उन कि, कि, कि उसका वस्त्र हरण नहीं हो सका।
जी।
दुशासन ने खींचने का प्रयास किया किंतु नहीं हो सका। तो ये तो पांडुलिपियों का मतभेद है। तो पाश्चात्य जगत में क्या होगा कि वो इसे स्वीकार करेंगे। ऐसा नहीं कि परंपरा से हम या तो टीवी पर हम देखते आए हैं कि वहाँ पर भगवान कृष्ण प्रकट हो गए और वस्त्र बढ़ते ही जा रहे हैं।
उससे वे उसके वे वशीभूत नहीं हो जाएँगे। जो मूल में है या जो उनका जो मौलिक चिंतन है वे उसके अनुसार ही वे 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 चलेंगे। तो ऐसी हमें हमारी कुछ निष्पक्षता और निर्भीकता होनी चाहिए कि जो सुनी सुनाई बात हम शोध और सुनी सुनाई बात में जो अंतर है वो वो अवश्य हमारे शोध में परिलक्षित हो।
हाँ। मैं Rahul Saraswat PhD second year का छात्र हूँ।
जी।
मेरा प्रश्न ये है कि जो वैदेशिक विद्वान हैं जिनकी भारतीय कल्चर के प्रति एक पूर्वाग्रह बना हुआ है, तो जैसे आपने कहा कि युद्ध को लेकर के बहुत काम हुए, धार्मिक काम होता है, अधार्मिक काम होता है, आपने प्रबंध भी सौंपा, तो उनके फिर भी से कैसे बचाया जाए?
जी। उनके किससे?
फिर भी मतलब वो मानते नहीं, एक्सेप्ट नहीं करते उस चीज़ को।
हाँ।
आपने कहा ना मैंने प्रबंध दिया, उन्होंने लगा दिया फिर भी, तो इस फिर भी से कैसे बचा जाए?
जी। जी, उसका तो पाश्चात्य जगत में मापदंड है पीयर रिव्यू। कुछ भी आप शोध प्रबंध आप लिखें, आप उसे प्रकाशित करें और यदि वह पीयर रिव्यू से वो से वो पास हो जाए और किसी प्रतिष्ठित जर्नल में वो में वह प्रकाशित हो जाए, वही उनका गोल्ड स्टैंडर्ड है, वही वही उनका मापदंड है। किंतु हाँ, आमने-सामने यह यह तो हमें स्वीकार करना पड़ेगा कि किसी की विचारधारा को परिवर्तित करना बहुत कष्टकर है, नहीं नहीं किया जा सकता। आप केवल अपने पक्ष के लिए प्रमाण उपस्थित कर सकते हैं और जो आम जनता है, जैसे उस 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 कक्षा का ही मैं आपको उदाहरण दूँ, जो आचार्य थे उनकी ऐसी ऐसी विचारधारा थी, लेकिन जो कुछ अन्य विद्यार्थी हैं जो अभी उतने परिपक्व नहीं हुए, कुछ वर्षों से ही संस्कृत का अध्ययन कर रहे हैं, उनके समक्ष यदि आप एक निष्पक्ष तरीके से आप अपने विचार को आप प्रस्तुत करें, उसके लिए आप प्रमाण दें, मूल ग्रंथों से आप प्रमाण दें, हो सकता है हो सकता है कि वे जो आचार्य कर रहे हैं केवल उसे न स्वीकार करें, अपने अपने अनुसार भी वे सोचें। तो किसकी विचारधारा को परिवर्तित किया जा सकता है, किसकी विचारधारा को नहीं परिवर्तित किया जा सकता, इस पर भी हमें सोचना चाहिए। और ये भी यह भी एक बात है कि जैसे इन विश्वविद्यालयों में यदि ऐसे प्रोफेसर्स हैं या ऐसी संस्थाएँ हैं जो इसका एक पक्षीय चिंतन करते हैं या अ, समग्रता में इनका चिंतन नहीं करते, तो हमें उस उसके विपरीत या उससे अलग हटकर कुछ अपनी भी संस्थाएँ बनाने की आवश्यकता है। तो उसी प्रकार उसी उसी परिप्रेक्ष्य में मैंने आपको उदाहरण दिया, ये जो इंडिका क्लासिकल लाइब्रेरी है, आपने सुना होगा हार्वर्ड में एक लाइब्रेरी है मूर्ति क्लासिकल लाइब्रेरी, जो नारायण नारायण मूर्ति ने वहाँ पर एक योग ने एक ने एक अवदान दिया था, उससे उससे वो चल रहा है। तो उसमें तो क्या है कि अनुवाद की जो परंपरा उनकी पुरानी है 200 वर्ष, उसका ही वह परिपालन आगे कर रहे हैं। अब हमारा ये यह प्रयास है कि जो हम अनुवाद जो करें, डी डीकोलोनाइज्ड अनुवाद, हम कैसे उसे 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 प्रस्तुत कर सकते हैं? क्योंकि वे तो हमेशा कहेंगे जो हमने अनुवाद किया है वही ठीक है। आपके पास क्या है दिखाने के लिए? क्या आपने इसका स्वतंत्र अनुवाद किया है? क्या आपने इस पर स्वतंत्र चिंतन किया है? तो हमें अपनी ओर से वह क्षमता खड़ी करने की आवश्यकता है कि यदि वे कुछ पक्ष प्रस्थापित करें, पक्ष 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 उपस्थापित करें, तो उसका हम हम विरोध या खंडन भी हम भी हम कर सकें।
सर लगभग कितने विश्वविद्यालय होंगे जिन जिनमें संस्कृत का अध्ययन हो रहा होगा वर्तमान में?
जी, तो ऐसा है कि संस्कृत का अध्ययन अनेक विश्वविद्यालय में होता है, किंतु संस्कृत की स्थिति वहाँ कुछ अच्छी नहीं है, क्योंकि एक तो फंडिंग की समस्या है और छात्र भी बहुत कम हैं। तो कुछ प्रमुख विद्यालयों में ही मुझे लगता है 10 से कम विद्या मैं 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 सिर्फ अमेरिका की ही बात कर रहा हूँ, 10-12 ही ऐसे विश्वविद्यालय होंगे जिसमें संस्कृत पर शोध या अध्ययन सुचारू रूप से चल रहा है। अन्य विश्वविद्यालयों में 1-2 प्रोफेसर हो सकते हों और अतिरिक्त विषय के रूप में संस्कृत की, की का का थोड़ा पठन पाठन होता हो, किंतु फंडिंग की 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 एक समस्या है और छात्रों में भी रुचि कम है। तो इसलिए एक और उनके सामने यह यह एक इंटरेस्ट हो जाता है कि हम कैसे अपने आप को प्रासंगिक बनाए रखें। तो इसलिए अब कुछ हटकर बोलना है, कुछ ऐसा बोलो जिससे कि हमारा मीडिया में में हो जाए प्रचार, सनसनी बने।
सनसनी बन जाए।
और मीडिया तो ऐसा है ही कि उसको जो आप देंगे उसे और भी अतिशयोक्ति के साथ वह वह प्रस्तुत करेगा।
सर एक प्रश्न था सर जो पाश्चात्य जगत है वो हमेशा ट्रांसलेशन पर टिकाऊ रहता है।
तो जी। जी।
तो जैसे हम अंग्रेज़ जब पाश्चात्य जगत में कृष्ण को कृष्णा बोलते हैं लेकिन अगर मूल ग्रंथ शब्द कल्पद्रुम में देखें तो कृष्णा का मतलब द्रौपदी होता है लेकिन वो कृष्णा को कृष्ण ही लेते हैं।
जी।
अब वो गलत को सही मतलब उसको उल्टा ले रहा है उसका मतलब। द्रौपदी के लिए द्रौपदी के लिए जो प्रयुक्त शब्द है उसको कृष्ण के लिए प्रयुक्त कर रहे हैं जबकि वो ट्रांसलेशन अपना सही मान रहे हैं इस चीज़ में।
जी। तो कृष्णा जो वो लिखते हैं तो वो जैसे आपने आई ए एस टी या आई ट्रांस में देखा होगा तो वो लिखने का वो तरीका ही है कि वो एन के बाद ए लगाएंगे ही, किंतु इसका ये अर्थ नहीं कि उसका आप अनुवाद कृष्णा कृष्णा उसे आप पढ़ें। और यदि आप कृष्णा पढ़ते हैं तो फिर वो उसमें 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 ये अर्थ परिवर्तन हो जाता है। हमारे यहाँ तो बहुव्रीहि समास में आप कैसे उसका उच्चारण करें उससे उसका अर्थ अर्थ परिवर्तित हो जाता था वैदिक काल में, ऐसा हम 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 सुनते आए हैं। तो हाँ अ, मैंने भी मैंने भी अपनी कक्षाओं में में ये देखा कि अ, उनका उच्चारण उतना शुद्ध नहीं हो पाता कई बार। और जो हमें कोई भी ग्रंथ पढ़ने से से पूर्व जो कोई एक भाग है उसका स, उसका उच्चारण करने के लिए कहते थे, तो जब हम मेरा जो उच्चारण था और उनका उच्चारण में में महान अंतर होता था। तो ये तो कुछ उच्चारण के हैं दोष।
सर
जी।
नमस्कार सर, मेरा नाम अर्चना वर्मा है और मैं परास्नातक प्रथम वर्ष की छात्रा हूँ। तो मेरा प्रश्न है कि जैसे आपने बताया कि अमेरिका में जो बच्चों बच्चों को पढ़ाया जा रहा है वो जातीय आधार पे महाभारत का युद्ध लड़ा गया इस टाइप से पढ़ाया जा रहा है, तो वो वो केवल अमेरिका में नहीं पढ़ाया जा रहा है, वो इंडिया में भी पढ़ाया जा रहा है।
भगवद गीता, हाँ। जी, जी, जी।
तो जैसे हम वो यूरोपियन है या फिर वो पाश्चात्य जगत के हैं तो वो तो नहीं जानते हमारे कल्चर को, तो वो पढ़ा रहे हैं तो हम उनको माफ़ भी कर सकते हैं। लेकिन जो हमारी संस्कृति में रह के बड़े होकर के वो खाकर इस मिट्टी का, वो हमें ही गलत ठहरा रहे हैं। और जैसे अगर हम जय भीम की बात करते हैं तो मनुस्मृति को गलत बताता है, तो वो हालांकि मनुस्मृति में कुछ कुछ है जो गलत हैं और कुछ कुछ सही है, क्योंकि साहित्य समाज का दर्पण होता है तो हम ऐसा अनुमान कर सकते हैं कि सभी उसमें एकदम एक्यूरेट नहीं लिखा गया है।
जी।
तो हम उनका क्या करें जो हमारे इंडिया में ही रहकर वो हमें ही गलत ठहरा रहे हैं इस टाइप से। तो।
तो ये बहुत एक गंभीर विषय है, इसकी एक पुरानी परंपरा है। क्या अक्सर क्या होता है कि अ, पाश्चात्य जगत में कोई विद्वान एक कोई शोध प्रबंध लिखते हैं, प्रकाशित करते हैं अथवा कोई कोई पुस्तक प्रकाशित करते हैं और फिर उससे एक परंपरा चल पड़ती है अन्य पाश्चात्य देशों में और आगे जाकर भारत में भी, जो उनके ही ग्रंथ को फिर बार-बार कोट एंड रिकोट करते रहते हैं। जैसे आपको कोई नया ग्रंथ उसी उसी विषय पर लिखना है तो पुराने ग्रंथ को आप पहले कोट करो, आप दिखाओ कि हम हम कैसे अपनी परंपरा, वही हमारी अ, शोध की परंपरा है और उससे ही उससे ही वे आगे बढ़ते हैं। तो एक जैसे रीइंफोर्समेंट का ये साइकिल है कि आपने एक बार जो कह दिया उसे हम स्वीकार कर रहे हैं और उसे फिर आगे बढ़ाएं। अब भारत में भी है, क्योंकि भारत में भी पाश्चात्य जगत के द्वारा लिखे गए जो ग्रंथ हैं उससे लोग प्रभावित होते हैं और कुछ हमारे लोग ही हैं जो कि जो कि मौलिक ग्रंथ भी वैसे लिखते हैं। तो उस उसका विरोध कैसे करें, ये तो बड़ी गंभीर समस्या है। आ, इस इसके लिए क्या मेरे मेरा जो इस पर जो है विचार वो ये है कि अ, हमें सिर्फ इसका विरोध करना है ऐसी भावना से प्रेरित नहीं होना चाहिए। हमें जो अपना जो शोध करना है वो अब हमारा हमारा मौलिक कार्य है, हमारी अपनी बौद्धिक क्षमता है उसमें, और उसी उसके अनुसार हमें हमें इसमें आगे बढ़ना चाहिए, न कि किसी और ने जो कहा उसका हम खंडन ही हम सिर्फ खंडन ही करते रहें। क्योंकि खंडन करना विवाद हो सकता है, शास्त्रार्थ हो सकता है, किंतु उसे शोध या अध्ययन नहीं कहते। खंडन आप करें अपने शोध के साथ, किंतु आपका शोध मौलिक हो। यदि वे कहते हैं कि अमुक ग्रंथ का अमुक भाग ऐसा है और यह बिल्कुल प्रासंगिक नहीं है आज, या उस समय भी प्रासंगिक नहीं था, इसमें समाज के अमुक अंग या या अमुक भाग को अच्छी तरह नहीं प्रस्तुत किया गया। यदि उस बात में कुछ सच्चाई है तो आप उसे स्वीकार कर सकते हैं, यदि उसमें नहीं सच्चाई है तो आप उसका विरोध करें। इसी इसी संदर्भ में मैं मैं जैसे यहाँ कह रहा था कि जो भी हमारे जो ग्रंथ जो आज हमारे सामने उपस्थित हैं, उनकी अनेक पांडुलिपियाँ थीं और उसमें कुछ ऐसे भी तत्व हैं जो कुछ पांडुलिपियों में हैं और कुछ में नहीं हैं, तो कुछ श्लोक उसमें उसमें प्रक्षिप्त भी हो सकते हैं और यदि प्रक्षिप्त हैं तो हमें स्वीकार करने में कोई में हमें कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। हम ये कह सकते हैं कि देखो इस क्षेत्र की पांडुलिपि में ऐसे श्लोक कुछ हैं, किंतु अन्य क्षेत्र में जो पांडुलिपियाँ हमें मिलती हैं उसमें ऐसे श्लोक नहीं पाए जाते। तो ऐसा हो सकता था कि मनुस्मृति या किसी और ग्रंथ में भी अलग-अलग परंपराएं थीं प्राचीन काल में, और उस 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 परंपरा का जैसे जैसे संवर्धन होता था वैसे वैसे उसमें श्लोक अथवा उसमें कोई और तत्व जुड़ते जाते थे। तो ये सारे जो ग्रंथ हैं ये एक समय लिख दिए गए प्राचीन काल में और जस के तस हैं और समाज में पूर्णतया लागू किए जाते थे, ये सत्य नहीं है। ये ग्रंथ भी परिवर्तित होते थे कुछ हद तक, इन इसमें भी कुछ जोड़ा घटाया जाता था समाज की जो समस्या थी या या जो सामाजिक संदर्भ था उसके अनुसार, और ये सब कुछ अक्षरशः पालित होते थे, यह भी सत्य नहीं। अक्षरशः यदि पालित हो, आज भी जो हमारा जो संविधान है अथवा जो न्यायिक प्रक्रिया है, C R P C, I P C, क्या वो संपूर्ण देश में उसका अक्षरशः पालन होता है? ऐसा तो नहीं होता। तो इस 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 प्रकार से इन ग्रंथों को हमें देखना चाहिए कि एक ग्रंथकार जो बड़े प्रतिष्ठित ग्रंथकार हैं, उनकी यह यह विचारधारा है। संपूर्ण समाज में इसका पालन हो या वो या वे ग्रंथ वैसे ही हो जैसे हमें आज मिल रहे हैं, ये आवश्यक नहीं।
अच्छा, एक बात ये पूछनी थी, चर्चा बच्चे कर रहे हैं, एक बच्चे ने मेरे से पूछा था, जैसे भारत के विद्वान वहाँ जाते हैं, जैसे माधव देश पांडे जैसे लोग हैं, उन्होंने पूरा जीवन खपा दिया संस्कृत के, यहीं के भारत के ही पढ़े हुए, भारत से ही बिल्कुल पढ़ करके गए हैं, उन्होंने वहाँ से पढ़ा अध्ययन नहीं किया और वो पूरा जीवन वहाँ अपना जीवन बिताते हैं।
जी, जी।
तो वो जब वो संस्कृत पढ़ाते हैं तो वो किस तरह से संस्कृत पढ़ाते हैं? क्या वहाँ के लोगों से प्रभावित होकर पढ़ाते हैं या यहाँ का जो पढ़ा हुआ विषय है उसको ही पढ़ाते हैं वहाँ पर?
जी, जी, जी। अ, इस पर मैं ये मैं यह कहूँगा कि मैंने माधव जी से भी मैंने बात की और अन्य भी भारतीय मूल के जो विद्वान हैं वहाँ, मैंने प्रायः यह देखा है कि भारतीय मूल के जो विद्वान होते हैं वो इन सब विवादास्पद विषयों से वो भिन्न रहते हैं।
हम्म।
उनका गहन शोध में में उनकी में, में, में उनकी अतिरिक्त रुचि होती है। जैसे ये है तो ये पाणिनीय व्याकरण पर ही इनका संपूर्ण कार्य है। ये जो विवाद के जो की जो बातें हैं, महाभारत का अनुवाद कुछ ऐसे कर दिया अथवा वेदों का अनुवाद कुछ ऐसे कर दिया, इन विवाद के तत्वों में ये प्रायः नहीं पड़, में ये प्रायः नहीं पढ़ते, किंतु वस्तुस्थिति यही है कि वहाँ अनुवाद के माध्यम से ही ये भी पढ़ाते हैं। पाणिनीय व्याकरण भी जो पढ़ाएंगे वो अंग्रेजी के माध्यम से वो पढ़ाएंगे, जबकि हम सब जानते हैं कि अंग्रेजी जो है वह वह संस्कृत के समक्ष तो व्याकरण की दृष्टि से तो बहुत पीछे है।
किंतु जो भी पढ़ाएँगे व्याकरण के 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 तत्व वे अंग्रेज़ी के ही माध्यम से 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 वे पढ़ाएँगे और जब तक अंग्रेज़ी के माध्यम से नहीं पढ़ाएँगे तब तक वह ग्राह्य नहीं माने जाते वहाँ पर। तो यह यह एक एक दुविधा है, एक विडंबना है कि जो भारतीय मूल के भी विद्वान हैं वहाँ पर, वो भी पाश्चात्य पद्धति के अनुसार अंग्रेज़ी के माध्यम से ही पढ़ाते हैं क्योंकि उसी माध्यम में पढ़ने वाले छात्र हैं वहाँ।
सर।
सर, मेरा नाम विष्णु द्विवेदी है और मैं एमए फ़र्स्ट ईयर का छात्र हूँ।
जी।
जैसा कि मैंने आपके अभी वक्तव्य से पता चला मुझे कि भारत की अपेक्षा अमेरिका जैसे देशों में बहुत ही अच्छा शोध होता है। आपने जैसा अभी बताया कि भारत की अपेक्षा अमेरिका में बहुत अच्छा शोध होता है। तो भारत में गुरुओं की आधिक्यता है, जो उस संस्कृति में निष्णात है, तत्शास्त्र निष्णात है, ऐसे गुरुओं की आधिक्यता है और परंपरा की भी आधिक्यता है और विदेश में ये इस चीज़ का अभाव है।
जी।
तो फिर किस प्रकार से वहाँ मतलब ऐसा क्या विशेषता है जो वहाँ विशिष्ट शोध हो जाता है? ऐसा मेरा प्रश्न।
जी, ये बड़ा बड़ा अच्छा प्रश्न है। ये तो जैसा मैं मैंने पहले कहा था कि शोध वहाँ वहाँ अधिक उत्कृष्ट होता है, किंतु अध्ययन या शिक्षा हमारे यहाँ बहुत सुदृढ़ है। जो भारत से जो विद्वान निकलते हैं व्याकरण के, दर्शन के, भारतीय दर्शन के, वे वहाँ के किसी भी विद्वान से वे से वे टक्कर ले सकते हैं। किंतु जो शोध, जो आउटपुट जो वो प्रोड्यूस करते हैं, उसकी मात्रा वहाँ कहीं अधिक है। यह भी सत्य है कि जो सारे जो प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय जगत में जो प्रतिष्ठित जो सारे जर्नल्स हैं, वो सारे उनके ही वश में हैं। तो वो जो एडिटर हैं वो भी वही हैं, जो लिखने वाले भी वही हैं, जो उसमें सबमिशन देते हैं वे भी वही हैं। तो एक दूसरे का वो अपना छापते हैं, एक एक दूसरे का वो महिमा मंडन करते रहते हैं। तो
अच्छा, वहाँ के शोधों में तुलनात्मकता या समीक्षणात्मकता ऐसा कुछ नहीं होता है? क्या होता है?
समीक्षा बिल्कुल होता है।
तुलना होती है?
हाँ, तो वो तुलना कैसे करते हैं?
तो भारतीय भारतीय जो शोध हैं उनकी तुलना कभी करते हैं क्या पाश्चात्य के देश?
हाँ, तो ये बात है कि जो भारतीय जो वर्तमान काल में जो प्रकाशित भारतीय शोध हैं, बहुत कम ही वहाँ ऐसे स्तर पर वो पहुँच पाता है जिस जिसका वो अवलोकन करें। वे जो समीक्षा करते हैं, जैसे आपने कहा कि वो शोध इतना अच्छा क्यों करते हैं? एक तो वो समय अधिक देते हैं, दूसरा वो सब कुछ पढ़ने का वो प्रयास नहीं करते। भारत में जो भी हमारी जो शिक्षा पद्धति है और ये भी एक अलग स्वतंत्र विचारधारा के अनुसार ये भी ये यह भी सही है। हमारे यहाँ सभी विषयों पर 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 समान कमांड एक बार हो जाए, उसके बाद लोग शोध करते हैं। वहाँ ऐसा नहीं, जो एक एक है यदि उन्होंने न्याय न्याय पर ही उन्होंने शोध किया तो उन्होंने वो और कुछ पढ़ेंगे ही नहीं। वो सिर्फ़ उसी में ही 10 वर्ष लगा देंगे। यहाँ भी ऐसा होता है किंतु लेकिन उस स्तर तक पहुँचने से पूर्व आप अनेक विषयों का आप अध्ययन करते हैं, आप व्याकरण भी पढ़ते हैं, मीमांसा भी पढ़ते हैं, जो कि कुछ आवश्यक भी है। किंतु वहाँ पर किसी एक विषय में घुसकर उसका गंभीर चिंतन करने की जो शक्ति है वह अधिक है। एक और कार्य वो ये करते हैं कि चूँकि वो पाश्चात्य जगत में उनके जो परंपरा है वो प्लेटो, एरिस्टोटल इससे वे प्रभावित रहते हैं और जैसे ही हम कुछ अपना पक्ष उपस्थित करें कि न्याय न्याय दर्शन में कुछ ऐसा होता है, तुरंत उसकी वो समीक्षा अपने प्राचीन दर्शन के अनुसार वे कर सकते हैं। तो इस प्रकार तुलनात्मक समीक्षा वे अधिक कर पाते हैं, जबकि हमारे पास वैस पास वह वह परंपरा नहीं। प्लेटो, एरिस्टोटल पढ़ते हैं लोग यहाँ भी, किंतु जितनी जल्दी या जितनी गहराई में उतर कर वे ऐसी समीक्षा कर पाते हैं, वैसा हमारे कुछ विद्वान नहीं कर पाते। तो ये भी एक कारण हो सकता है।
सर अगर वो मानते ही नहीं है तो फिर हम कैसे मान ले कि उनका रिसर्च अच्छा होगा? वो हमारी चीज़ को मान ही नहीं रहे हैं फिर कैसे माने?
जी जी जी। नहीं तो ये तो हमारे भी कुछ विद्वान स्वीकार कर करते हैं कि उनका रिसर्च अच्छा है।
तो हमारे यहाँ तो ये परंपरा रही है कि अगर आपका अच्छा चीज़ है तो हम इस चीज़ को स्वीकार करते हैं, लेकिन हमारे आप ही ना कर रहे हो कि हम प्रबंध देते हैं, वो मानते ही नहीं।
स्वीकार कर करते हैं।
तो जब वो मान ही नहीं रहे तो हम कैसे स्वीकार कर लें कि वो अच्छा रिसर्च कर रहे हैं?
जी जी।
ये
अनेक भारतीय विद्वान भी हैं जो पाश्चात्य जगत में प्रकाशित शोध को वो स्वीकार करते हैं, उस पर वो आगे कार्य भी करते हैं, पढ़ते पढ़ाते उनके साथ संप्रेषण करते हैं, ये भी होता है। किंतु ये आपका कहना सत्य है कि हमारे द्वारा प्रकाशित अनेक शोध कार्य ऐसे हैं, अनेक ऐसे जिन जिन पर जिनका अवलोकन वे नहीं करते। कुछ उसमें भाषा भाषा का अंतर हो हो सकता है, कुछ कुछ संप्रेषण में में कुछ कठिनाई हो सकती है और कुछ उनका अपना ये व्यक्तिगत पक्षपात भी हो सकता है कि ये भारत से आया है तो हो सकता है ये हमारे हमारे अनुरूप नहीं हो या हम या या हमारे बराबर नहीं हो, ऐसा उनका कुछ कुछ पूर्वाग्रह भी होता है।
तब तो सर ये कहना तो एकदम गलत है कि वो अच्छा रिसर्चर है। देखिए अच्छा रिसर्चर दूसरे को सुनता ज़रूर है, ये तो मानना चाहिए।
जी जी जी। तो वे जैसे मैं मैं इसमें कह रहा था कि कोई एक सब्जेक्ट हो जिसका बहुत सीमित दायरा हो, उस सब्जेक्ट पर वो सब कुछ पढ़ते हैं। अब यदि भारत का कोई ग्रंथ प्रकाशित होकर उनके सामने नहीं है उन, या उन्हें उपलब्ध नहीं हुआ तो वो उसको नहीं पढ़ पाएँगे। ये ये यह एक एक बात है। उनके अनुसार जो सब कुछ की जो परिभाषा है, जो हमारे पास जो जो उपलब्ध है या हमारी परंपरा में जो उपलब्ध है या जो भारत से भी आया है वो हमारे पास उपलब्ध है। तो ये बड़ा एक विचारणीय बात आपने कहा है कि हमारे पास जो जर्नल्स जो हैं भारत में, इंडियन फिलोसफी जर्नल है और भी अनेक अनेक जर्नल्स हमारे भारत में भी प्रकाशित होते हैं। कैसे कैसे इनकी प्रासंगिकता और सर्वग्राह्यता हम बढ़ाएँ कि विदेशों में भी इन जर्नल्स को उतना ही महत्व दिया जाए। और जर्नल्स के लिए एक जो स्कोर होता है, इम्पैक्ट फैक्टर आपने सुना होगा, एक वो ऑनलाइन आपको ये मिल जाएगा, इम्पैक्ट फैक्टर हर एक जर्नल का एक कैलकुलेशन होता है और जितना इम्पैक्ट फैक्टर हाई होता है उतना ही उस जर्नल को प्रतिष्ठा मिलती है। हमारे भारत से प्रकाशित जो जर्नल्स हैं उनका इम्पैक्ट फैक्टर बहुत ऊंचा नहीं जाता। अब ये क्यों नहीं जाता, उसको लोग उसका उससे कोट नहीं करते, उसको उसको रेफ़र नहीं करते, अथवा वो शोध उतना उतनी गहराई तक नहीं उतर पाता। ये यह एक एक विचारणीय बात है। मेरे अनुसार जैसे जैसे संवाद के साधन बढ़ते जाएंगे और वैश्वीकरण होता जाएगा, वैसे वैसे भारत के किसी कोने में भी प्रकाशित कोई चीज़ हो वो वहाँ उपलब्ध हो जाएगी और वहाँ से भी जो कुछ प्रकाशित हो रहा है वो हम वो वो हम हमें उपलब्ध होता जाएगा। यदि ऐसा होता है तो इम्पैक्ट फैक्टर हमारे जर्नल्स का भी बढ़ना चाहिए और जैसे जैसे इम्पैक्ट फैक्टर फैक्टर बढ़ेगा, जैसे आप गूगल पर आप कुछ आप सर्च करें किसी किसी विषय पर, तो जो टॉप रिजल्ट्स जो आएंगे वो जिस जर्नल का हाई इम्पैक्ट फैक्टर होगा वो ऊपर दिखाएगा। अब ये तो आपका कहना सही कि क्यों नहीं वो पांच पन्ने अंदर जा कर के कुछ भारतीय में भारतीय कुछ हुआ है प्रकाशित, उससे भी क्यों नहीं देखते। तो ये तो एक आज की ऐसी एक एक विडंबना है कि इम्पैक्ट फैक्टर, रेप्यूटेशन, प्रेस्टीज, इसके अनुसार निर्धारण हो जाता है कि कौन सा शोध अच्छा है कौन सा शोध नहीं। इस इस पर हमें हमें कुछ सोचना चाहिए। भारतीय विश्वविद्यालयों को भी जो जर्नल्स वे जो प्रकाशित करते हैं इनका इम्पैक्ट फैक्टर या इनकी पॉपुलैरिटी कैसे बढ़ाई जाए, इस पर इस पर कुछ कुछ चिंतन करना चाहिए।
सर एक प्रश्न था
सर
जी।
रुको रुको एक मिनट। हाँ
अच्छा
मुझे पूछना है कि फॉर अ संस्कृत स्टूडेंट आपकी यूनिवर्सिटी में क्या करियर ऑप्शंस है?
कोमल।
ऑल्सो जैसे आपने बोला कि वहाँ पे ज़्यादा अच्छे से रिसर्च मेथोडोलॉजी है और सब कुछ है, तो क्या इसका मतलब ये है कि एक इंडियन स्टूडेंट को वहाँ पे जाके रिसर्च करना एक बेटर ऑप्शन रहेगा? क्योंकि हमारे टीचर्स जो है और जो हमारे रूट्स है वो संस्कृत से है और इंडिया से ही सारा संस्कृत रिलेटेड है, तो क्या is it a good option to go there and do a research, या फिर हमारे टीचर्स जिनको सब कुछ आता है हमें उनके अंडर रह के रिसर्च करना चाहिए?
जी। तो कई तो वहाँ के विद्वान भी यहाँ आते हैं रिसर्च करने के लिए। जो फील्ड जो रिसर्च होता है, फ्रिट्ज स्टाल, अनेक अनेक रिसर्चर यहाँ आए हैं, माइकल वेट्सल यहाँ पर आकर उन्होंने वेदों पर अध्ययन किया या अन्य शास्त्रों पर, यहाँ रह रह करके उन्होंने बनारस, हमारे भी जो आचार्य थे वो वाराणसी में अनेक वर्ष रहे और उन्होंने यहाँ पर पारंपरिक तौर तरीकों से उन्होंने भी अध्ययन किया। तो ऐसा नहीं है कि वहाँ जाना आवश्यक है, वहाँ वहाँ यदि आप जाएं तो अध्ययन करने का जो तरीका है वह कुछ कुछ अलग हो सकता है या उनकी कुछ कुछ अपनी परिपाटी हो सकती है, किंतु अध्ययन यहाँ रहकर भी उत्कृष्ट किया जा सकता है। अब जैसे मैं कह रहा था कि इम्पैक्ट फैक्टर या प्रतिष्ठा का एक सवाल होता है, वो हम कैसे अपने आप को को आगे बढ़ाएं या उस प्रकार प्रतिष्ठित करें कि हमारे जर्नल्स भी उसी उसी लीग में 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 पहुंच जाएं, उसी के के अनुरूप हो जाएं।
संस्कृत विद्यार्थियों के लिए क्या करियर ऑप्शंस हैं वहाँ पर? तो जैसा मैं कह रहा था संस्कृत में रुचि कुछ कम होती जा रही है। वैसे तो जनसामान्य में रुचि बढ़ रही है, किंतु फंडिंग का अभाव या विद्यालयों में छात्रों का अभाव, यह एक समस्या है जिसके कारण अन्यान्य लोग संस्कृत नहीं पढ़ रहे हैं। और इसलिए जो संस्कृत में जो करियर ऑप्शंस हैं वो भी वे भी कुछ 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 सीमित हो गई हैं। मैंने प्रायः यह देखा है कि संस्कृत में वहाँ पर पढ़कर लोग या तो अकादमीय वातावरण में ही आगे आ, आते हैं, जैसे प्रोफेसर्स, असिस्टेंट प्रोफेसर बनते हैं, अथवा कुछ ऐसे स्कूल्स भी हैं, जैसे आपने देखा होगा यहाँ बड़ा प्रसिद्ध हुआ था कि इंग्लैंड में एक स्कूल है जहाँ पर संस्कृत बच्चों को ही पढ़ाया जाता है। कुछ ऐसे भी होते हैं विद्यार्थी जो संस्कृत पढ़कर स्कूल्स में भी वहाँ पर पढ़ाते हैं, किंतु एक तो वहाँ पर पढ़ने वालों की संख्या भी कम है और इसके जो उपभोक्ता या जो ग्राहक हैं उनकी भी संख्या कम है, तो इसलिए इस तरह से बैलेंस हो जाता है, दोनों दोनों ही ओर संख्या कम है। भारत में क्या है कि अनेक लोग पढ़ रहे हैं संस्कृत, जो संस्कृतेतर जगत के लोगों को ये पता नहीं, किंतु संस्कृत पढ़ने वाले बहुत सारे लोग हैं और यहाँ पर पद भी और और अपॉर्चुनिटीज़ भी उसी अनुरूप अधिक हैं। किंतु किसी भी प्राचीन भाषा में जो जॉब्स के जो के, के जो मुख्य साधन है वो अकादमी वातावरण में ही होते हैं।
चलिए।
किंतु किंतु इसके अतिरिक्त जैसे आप पैरेलल ट्रांसलेशंस लोग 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 करते हैं, संस्कृत से संबंधित आप अन्य क्षेत्रों में आप जा सकते हैं, लिंग्विस्टिक्स का ही का ही एक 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 क्षेत्र है, इससे संबंधित लॉजिक, फिलॉसफी, मैथमेटिक्स, ये सारे भी हैं क्षेत्र, और उसमें भी यदि आप संस्कृत के कुछ तत्वों को आप को आप प्रस्तुत करें तो उसमें भी आप अपना एक स्वतंत्र मार्ग बना सकते हैं।
विश्वविद्यालय में किस प्रकार से संस्कृत का अध्ययन हो रहा है, जैसे department of South Asian studies के नाम से हो रहा है, या फिर डिपार्टमेंट ऑफ इंडोलॉजी के नाम से हो रहा है, या फिर डिपार्टमेंट ऑफ संस्कृत के नाम से हो रहा है।
जी। जी, जी, जी। यह यह भी एक बहुत अच्छा प्रश्न है कि जो नाम हम चुनते हैं उस नाम के साथ-साथ कुछ पूर्वाग्रह भी आते हैं।
जी।
तो जैसे हार्वर्ड में पहले डिपार्टमेंट था डिपार्टमेंट ऑफ संस्कृत, उसका नाम इन्होंने परिवर्तित करके department of South Asian studies कर दिया।
जी।
अब ये तो लोग आप जानते होंगे कि इंडियन वर्सेस साउथ एशियन, यह एक एक बड़ा प्रकल्प है कि जहाँ जहाँ भी इंडियन था उसे हटा हटा करके साउथ साउथ एशियन किया जाए। इसका कारण यह है कि जब आप इंडियन बोले तो एक भारतीय भारतीय तस्वीर आपके सामने प्रस्तुत होती है। जब आप साउथ एशियन बोले तो अच्छा हम पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, अन्य भी जो हमारे हमारे सारे जो हैं देश, उनको हम इसमें उसमें समाविष्ट करें। जबकि आप सोचें कि संस्कृत जो है वो तो मूलतः भारतीय वस्तु है, आ, हाँ, उस समय पाकिस्तान, बांग्लादेश, तक्षशिला ये सब भी भारत के ही अंग थे। उस समय भारत ही भारतीय सांस्कृतिक जो जो क्षेत्र था उसके अंदर ही अं, अं, अंदर ये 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 सब समाविष्ट थे। तो ये एक बड़ा प्रकल्प है कि इसको साउथ एशियन कर दिया जाए। और मैंने देखा कि कुछ सोशल मीडिया पर भी पाकिस्तान के जो विचारक हैं वो कहते हैं कि पाणिनि तो हमारे थे और पतंजलि हमारे थे, और जबकि वे संस्कृत ना वो पढ़ते हैं ना बोलते हैं और कहते हैं कि पाणिनि, पतंजलि, तक्षशिला ये सब ये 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 सब कुछ हमारे।
जी।
तो कोई सिर्फ एक स्थान से हो जाने के कारण आप उस परंपरा के संवाहक नहीं हो जाते। उस परंपरा को जब तक आप सीखें नहीं, जब जब तक उसका आप संवर्धन नहीं करें, तब तक वो वह वो परंपरा आपकी नहीं हो सकती।
अधिकतर किस रूप में हो रहा है सर? मतलब
तो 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 पहले था कि डिपार्टमेंट ऑफ संस्कृत या डिपार्टमेंट ऑफ इंडोलॉजी, आज वो department of South Asian studies, department of Asian studies, और फिर उसमें है उसमें उसमें ये हो जाता है कि संस्कृत तो एक है, संस्कृत के साथ साथ एक तरफ आप संस्कृत भी आप पढ़ रहे हैं और एक तरफ कोई ऐसी भाषा है जिसको बोलने वाले बहुत कम लोग हैं, दोनों बराबर हैं।
जी।
यह एक यह एक एक उनका प्रकल्प रहता है कि संस्कृत तो एक अनेक भाषाओं के साथ संस्कृत भी, जबकि ये भारत में और पहले तो वे भी स्वीकार करते थे कि भारत की अधिकतर भाषाओं के मूल में संस्कृत है। कुछ भाषाओं को यदि आप छोड़ दें तो अधिकतर भाषाओं के मूल में संस्कृत है, और संस्कृत की इसलिए जो प्रतिष्ठा है, ये कोई एक भाषा हो जिसमें सिर्फ दस हज़ार जिसके जिसके वक्ता हो, वो उस भाषा का भी अपना स्वतंत्र महत्व हो सकता है, किंतु किंतु संस्कृत में जो चिंतन परंपरा है उसके समकक्ष नहीं है वो। तो ये सारी चीज़ें हैं कि वो भाषा जो छोटी भाषा, little traditions versus great traditions, दोनों को हम कैसे बराबर कर दें, इसलिए इन नामों में भी परिवर्तन हो रहा है।
हाँ चलिए कोमल।
जैसे कि आपने अभी बताया कि मतलब जो वहाँ लेक्चरर्स होते हैं वो मैक्सिमम टाइम या तो क्रिश्चियनिटी को ही बिलोंग करते हैं या एथीस्ट होते हैं।
जी जी जी।
तो सर क्या यूरोपियन या अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ ने कभी ये कोशिश नहीं की कि वो इंडियन स्कॉलर्स को भी वहाँ एज लेक्चरर अपॉइंट करे या गेस्ट लेक्चर्स उनके भी वो ऑर्गेनाइज करवाए या?
जी, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। आज आपने राजीव मल्होत्रा जी का नाम सुना होगा जो इन्फिनिटी फाउंडेशन के हैं। जब आज से कुछ वर्ष पहले जब इतनी इतनी प्रसिद्धि नहीं हुई थी इन्फिनिटी फाउंडेशन की, उस समय से इन्फिनिटी फाउंडेशन ने यह कार्य शुरू किया है कि वहाँ के विश्वविद्यालयों में वे चेयर्स क्रिएट करें, उसके लिए इंडाउमेंट देना पड़ता है। कोई कोई प्रतिष्ठित भारतीय औद्योगिक संस्थान हो या कोई भी ऐसे डोनर हो जिनकी सहायता से वे चेयर्स क्रिएट करें और उस चेयर्स के साथ साथ ये राइडर लगा दें, क्लॉज लगा दें कि इसमें इसी इसमें परंपरागत रूप से पढ़े हुए हुए विद्वान ही इसमें आएंगे। इसमें उन, उन्हें मिश्रित सफलता ही मिली है, क्योंकि एक तो कुछ डोनर्स का भी अभाव है इन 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 चेयर्स को को क्रिएट करने के लिए, और दूसरा ये है कि वहाँ पर यदि आप धन देकर ऐसे चेयर्स क्रिएट करते हैं तो विश्वविद्यालय हमें हमें हमेशा कहेगा कि हम उन्हीं लोगों का इस पर चुनाव करेंगे जो हमारी दृष्टि में जो प्रतिष्ठित हों। तो आपने धन दे दिया, आप चेयर बन, आपने चेयर बना दिया, किंतु चुनाव की जो प्रक्रिया है वो फिर भी उनके हाथों में है। आप एक राइडर, एक क्लॉज लगा सकते हैं, उससे उसके अधिक आप नहीं कुछ कर सकते। तो इसका इसका समाधान मेरे विचार में यही है कि जैसे जैसे हमारे शोधकर्ताओं की संख्या बढ़ती जाएगी और <laughs> उनकी संख्या कुछ इसमें कम होती जाएगी, वैसे वैसे इन चेयर्स पर भी आ, हमारे जो परंपरा से या हमारी आ, ये आवश्यक नहीं कि वे परंपरा से ही पढ़े हों, लेकिन भारतीय चिंतन के प्रति पक्षपात नहीं करते हों, ऐसे लोगों को उसमें अपॉइंट किया जाएगा।
जब भारत संस्कृत का यूरोप के साथ संबंध हुआ संस्कृत का, वो शुरू हुआ 1784 से। उसके पहले भी था, थोड़ा संपर्क था, लेकिन 1784 सत्रह सौ चौरासी के साथ जब यूरोप में संस्कृत का प्रचार प्रसार हुआ तो यूरोप के विश्वविद्यालयों में संस्कृत का अध्ययन प्रारंभ हुआ और बड़ी ऐसे, ऐसी भावना के साथ कि इतनी उत्कृष्ट भाषा, इतना उत्कृष्ट साहित्य, क्रोएशिया जैसा छोटा देश जो अभी अर्जेंटीना जीता और क्रोएशिया का दूसरा नंबर था, चौंतीस लाख की जन आबादी है वहाँ की, तो वहाँ संस्कृत का पहला चेयर शुरू। ऐसे यूरोप के विभिन्न देशों में संस्कृत का अध्ययन शुरू हुआ। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में बोडेन चेयर शुरू हुआ। बोडेन कौन थे? तो बोडेन एक सैनिक अधिकारी थे भारत में। उन्होंने अपनी पूरी संपत्ति उस बोडेन चेयर के लिए समर्पित किया और एक चेयर बनाया वहाँ कि संस्कृत का अध्ययन होगा। और उसके पहले प्रोफेसर थे H H Wilson. H H Wilson ने उन्होंने पुराणों का पर अध्ययन किया, बड़ा उन्होंने अपना जीवन लगाया। यद्यपि वो बाई प्रोफेशन सर्जन थे, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में मेडिकल साइंस पढ़ा था, सर्जन थे, लेकिन वो पुराण के अध्ययन अध्यापन में लगे और विष्णु पुराण का ट्रांसलेशन किया। उन्होंने आ, आ, उनके बाद मोनियर विलियम आए। मोनियर विलियम ने एक डिक्शनरी बनाई। उनके जीवन काल में वो डिक्शनरी नहीं प्रकाशित हुई, जो सं, संस्कृत इंग्लिश डिक्शनरी है उसके, लेकिन उसकी उनके पुत्र ने उनके मृत्यु के एक वर्ष बाद, क्योंकि अंतिम प्रूफ उन्होंने पढ़ा था, तो वो छापा। उसमें लिखा हुआ है कि बोडेन चेयर किस लिए बन रहा है। बोडेन चेयर इसलिए बन रहा है, उन्होंने कहा जिस प्रकार से क्रिश्चियनिटी के प्रचार प्रसार के लिए विल्सन जी ने कार्य किया, हम भी उसी तरह से काम करेंगे। और बनाया क्या? डिक्शनरी। डिक्शनरी कैसे क्रिश्चियनिटी के प्रचार प्रसार के लिए सफल होगी? तो उन्होंने कहा कि भारत में क्रिश्चियनिटी का प्रचार प्रसार तब तक नहीं हो सकता जब तक उसके ग्रंथ संस्कृत में न हो। और संस्कृत में ईसाई धर्म की किताबें प्रकाशित करने के लिए ये डिक्शनरी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
जी।
तो इस प्रकार ऐसे उद्देश्यों को लेकर के कि एक तरफ से धार्मिक उद्देश्य थे, किसी के एकदम शुद्ध अध्ययन के उद्देश्य थे कि संस्कृत इतनी उत्कृष्ट भाषा है, इतना उत्कृष्ट साहित्य है, उसको पढ़ा जाना चाहिए। तो भिन्न भिन्न देशों में भिन्न भिन्न उद्देश्य लेकर के लोगों ने काम किया। अमेरिका में बाद में शुरू हुआ, लेकिन अमेरिका में भी अध्ययन की हार्वर्ड में हार्वर्ड ओरिएंटल सीरीज एक लंबा अभी भी चल रहा वो सीरीज, और एक अच्छा ग्रंथों का ट्रांसलेशन हुआ।
जी।
वहाँ जैसे मैक्स मुलर ने शुरू किया secret book of the East, लगभग पचास किताबें उन्होंने एडिट की अपने जीवन काल में, पूरा जीवन समर्पित किया। तो इस प्रकार से यूरोप में विभिन्न लोग थे जो अपना जीवन लगाए या कुछ धार्मिक उद्देश्य रहे उनके, लेकिन बहुत काम किया, समर्पित किया जीवन। ये मैक्स मूलर लिखते हैं what can India teach us, जो उनके लेक्चर हैं उसमें उन्होंने लिखा कि हम भी यदि लंदन में दूसरी भाषा पढ़े होते तो हमारा बड़ा सम्मान होता, हमसे कम माने कुछ दूसरा जानने वाले रॉयल एशियाटिक सोसाइटी के सदस्य हैं, हम लोगों को मौका नहीं मिल रहा क्योंकि हम ऐसा ये ऐसा विषय पढ़ रहे हैं, ऐसे विषय में काम कर रहे हैं। तो हमेशा से ऐसे विषयों के अध्ययन अध्यापन में जो आचार्य दूसरे विषय में जीवन लगाए उससे कम समय और जीवन लगाए दूसरे विद्वानों का बड़ा सम्मान हुआ। ये उनके मन में रहता रहा, आज भी है कि उनको अधिक धन, अधिक उतना ही परिश्रम करके जो पाणिनि को समझ लिया, वो दुनिया की कौन ऐसी चीज, ऐसा कठिन चीज है जिसको न समझ पाए, तो समझ सकते। लेकिन एक उत्साह के साथ, एक लक्ष्य के साथ हम अपने देश भर के, दुनिया भर के लोग लगते। लेकिन संस्कृत से इतर फील्ड में, जैसे इतिहास के क्षेत्र में, क्योंकि अब जो, क्योंकि वहाँ धर्म, इतिहास, कल्चर, दर्शन, ये सब हमारे यहाँ जैसे सब समन्वित है, वहाँ भी समन्वित है। तो जब उनको पढ़ते हैं, बाद में उनका उद्देश्य थोड़ा बदला, क्योंकि जैसे भारत को किस दृष्टि से देखा जाए। अब देखिए महाभारत ही है, महाभारत को इतिहासकार हिस्टोरिकल टेक्स्ट नहीं मानते। तो पहले इतिहास जो पॉलिटिकल थियरी, पॉलिटिकल विषय ही इतिहास के विषय होते थे, पॉलिटिकल हिस्ट्री होती, बाद में सोशल हिस्ट्री भी हिस्ट्री का विषय हुआ। तो ये सारा जो झगड़ा है इंटरप्रिटेशन का, वो हिस्ट्री से लेकर है। तो जब महाभारत में द्रौपदी और ये पांडव, ये हिस्टोरिकल नहीं है, ऐतिहासिक नहीं। इतिहास में न वो जगह देते हैं, न हमारे यहाँ उनसे ट्रेंड हिस्टोरियन जगह देते हैं। लेकिन द्रौपदी हुई थी, ये हिस्टोरिकल फैक्ट। द्रौपदी के साथ गलत व्यवहार हुआ, ये हिस्टोरिकल फैक्ट। रामायण नहीं हुआ, लेकिन सीता का परित्याग हिस्टोरिकल फैक्ट है। तो ऐसे उनके जो विचार है, लक्ष्य, उन लक्ष्यों के लिए इस तरह का इंटरप्रिटेशन क्यों करना? तो उनको भारत को नीचा दिखा, उनका, उनके भारत की समस्या, साउथ एशिया की समस्या और अब तो दुनिया की समस्या के लिए भारत ही दोषी है, भारत की किताबें दोषी हैं, भारत की संस्कृति, ऐसा उनका दृष्टिकोण। इसीलिए जब वो टेक्स्ट लेते हैं, उनका ज्यादा अध्ययन, जैसे आपने रिसर्च किया, रिसर्च की बात की, about the text, about the author. Siddhanta Kaumudi पर एक अमेरिका से विद्वान आएगा, अबाउट द टेक्स्ट इतना जानता होगा, लेकिन मुनित्रयम नमस्कृत्य की को परिभाषित नहीं कर सकता, क्योंकि अबाउट द टेक्स्ट उनका जो ज्ञान है, जो उनका सर्वेक्षण है, रिव्यू है, वो ज्यादा है। अबाउट द ऑथर तो क्यों है? क्योंकि वो पहले टेक्स्ट को लेते हैं, टेक्स्ट की एथेंटिसिटी को क्वेश्चन करते हैं, दूसरा आथर को क्वेश्चन करते, यही आथर है, चाणक्य है कि कौटिल्य है कि चणक है, इस पर क्वेश्चन कर देंगे कि ये आथर है ही। दूसरा फिर उसके कंटेंट, उसके कंटेंट को ऐसे चयन करेंगे कि जिससे एक गलत इंटरप्रिटेशन, इसीलिए वो पूरा संदर्भ नहीं लेते, एक, एक छोटे से कोटेशन को लेंगे, जैसे एल एम बासन, बासम बड़े भारी हिस्टोरियन, हार्वर्ड के, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के थे, उनसे ही ट्रेंड यहाँ भारत भर में, दुनिया भर में। उन्होंने लिख लिया कि भारत में मन पुरुष, पुरुष बलि की प्रथा ऋग्वेद काल से शुरू हुई, और एक लाइन लिया, पुरुषेण हविषा देवा यज्ञ मतन्वत। तो टेक्स्ट को, आथर को और कंटेंट पर इतना क्वेश्चन कर देंगे कि पढ़ने वाले को लगेगा ये सब बेकार है। और यही उनका उद्देश्य है, यही उनका उद्देश्य है कि उसको प्रश्नांकित करना, जिससे आपकी श्रद्धा न बन पाए, जिससे आप ये न सोच पाए ये महत्वपूर्ण ग्रंथ है, ये महत्वपूर्ण आथर है, और इस, इसके बारे में हमेशा गलत दृष्टिकोण ही आप में बने। इस प्रकार से उन लोगों ने किया। पढ़ने की, पढ़ाने की जो समस्या की संस्कृत मीडियम, ये भारत में जब उन्होंने अठारह सौ कुछ के बाद जब इंडिया में मैकाले के 1835 के बाद जब इंडिया में शुरू हुआ आधुनिक एजुकेशन की प्रणाली विश्वविद्यालय, तो उस सारे विश्व, क्योंकि हमने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का मॉडल अपनाया, उसी मॉडल ब्रिटिश एजुकेशन पॉलिसी को हमने लिया, अमेरिकन नहीं रहा हमारा। अब हम अमेरिकन बनने जा रहे हैं। अब जो एजुकेशन प्रणाली है वो अमेरिकन मॉडल पर आने वाली है, लेकिन जो प्राचीन अभी भारत में पचहत्तर साल से चल रही थी वो ब्रिटिश मॉडल था। और उसमें उन्होंने ये लिए, लिया कि यहाँ भारत में संस्कृत अंग्रेजी माध्यम से पढ़ा जाता। दिल्ली विश्वविद्यालय में बीएचयू में 71, दिल्ली विश्वविद्यालय में संस्कृत डिपार्टमेंट में 71 तक संस्कृत अंग, अंग्रेजी माध्यम से पढ़ा। 71 में हुआ कि चलो हिंदी मीडियम भी एक शुरू कर दिया जाए, लेकिन अंग्रेजी और हिंदी मीडियम दो शुरू हुए। बीएचयू में संस्कृत डिपार्टमेंट अंग्रेजी माध्यम माध्यम से संस्कृत पढ़ाई जाए, तो उन्होंने उससे क्या हुआ, अंग्रेजी माध्यम पढ़ाने से, क्योंकि उनका उद्देश्य नहीं था कि संस्कृत ज्ञान परंपरा को बढ़ाना, जो कुछ है उसको पढ़ के ट्रांसलेट करके निकाल ले। इसीलिए वहां पर मैं अल्स्टर यूनिवर्सिटी में गया संस्कृत कार्यक्रम के लिए कि इनको पढ़ाना, आईसीसीआर ने भी कहा, लेकिन मैं दोबारा नहीं गया। तो उनके अध्यापकों के लिए मैंने वर्कशॉप किया, जो हिस्ट्री में केल्टिक लैंग्वेज डिपार्टमेंट जो संस्कृत पढ़, उनको जब संस्कृत माध्यम, तो उन्होंने कहा कि एक बड़े सीनियर प्रोफेसर थे केल्टिक लैंग्वेज डिपार्टमेंट, उन्होंने कहा कि मैं जर्मनी में संस्कृत पढ़ा था, लेकिन आपने संस्कृत माध्यम से संस्कृत इतनी सरल हो सकती, इतने अच्छे से हम सीख सकते हैं, ये पहली बार मुझे ज्ञान। बहुत सीनियर प्रोफेसर थे, तो उन्होंने कहा इस तरीके से हमें यूरोप में क्यों नहीं संस्कृत पढ़ाई जाती है कि हम अच्छी तरह से इसकी सीख सकें, क्योंकि उनका उद्देश्य संस्कृत का विकास नहीं, उनका उद्देश्य संस्कृत ज्ञान परंपरा का वर्धन नहीं है। अब जैसे डेथ ऑफ संस्कृत उन्होंने शुरू कहाँ से की? डेथ ऑफ संस्कृत की शुरुआत आडवाणी जी की रथ यात्रा से शुरू हो रहा है।
हाँ।
माने पूरा पॉलिटिकल थियरी एक गट ऐसा उन्होंने राम की मूर्तियों को शुरू किया कि राम की कैसी तस्वीर बनती थी, माने वो, वो एक विद्वान लगी नहीं रहे, एक पॉलिटिकल थिंकर की तरह पॉलिटिक्स कर रहे। तो वो उस तरह के इन सारे चीजों को पढ़ने के, अब ये है कि स्वतंत्रता है, वो जो चाहे वो कह सकते हैं, पढ़ सकते हैं, लेकिन हमें इसमें घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो उनका विश्वविद्यालय वो जाने। अब जैसे शोध लेख की बात, शोध लेख क्यों लिखना, क्यों इतना रिसर्च करना? यहाँ विद्वान तब लिखता था जब उसे कुछ कहने के लिए बात होती, नई बात हो, नया कुछ हो, तब तो हम लिखें। वहाँ ये उनको नया हो या ना हो, असिस्टेंट प्रोफेसर है, पांच रिसर्च पेपर रिव्यूड जर्नल में छपे नहीं तो उनका प्रमोशन नहीं होना है, उनका एक्सटेंशन नहीं होना है, तो उनको किताब लिखना, पेपर लिखना मजबूरी। अब हमारे यहाँ भी आ रहा है कि आप इतने पेपर नहीं लिखेंगे तो लिख रहे हैं, रोज पेपर पत्रिकाएं छप रही हैं और फटाफट लेख एक महीने में पचास लेख छप जाएंगे।
जी।
अब इस बार हमारा तीसरा नंबर आया है दुनिया भर में लेख लिखने का रिसर्चेज में हम, क्योंकि हम हम लोग किसी से कम थोड़ी हैं, क्योंकि हम दुनिया का टफेस्ट एग्जाम आईआईटी है, जहां यहाँ सत्रह लाख बच्चे पढ़ते, इन एग्जाम देते हैं, तो वहाँ तो ऐसा कोई टफ एग्जाम है नहीं प्रवेश के लिए। इसीलिए हमारे में योग्यता है। ऐसा मैं नहीं कर रहा हूँ कि दुनिया भर में योग्य लोग नहीं हैं, योग्य लोग हैं, समर्पित है, अलग अलग तरीके के लोग हैं, अलग अलग ढंग से संस्कृत पढ़ रहे हैं और दुनिया भर में काम हो रहा है। अभी मैं भारत दुनिया भर में जो संस्कृत के लिए काम करते हैं उसको भारत सरकार एक प्रतिष्ठित विद्वान को सम्मान करता है। उस ज्यूरी का मैं, मैं अनेक वर्षों से सदस्य हूँ। तो इस बार उसकी मीटिंग हुई आईसीसीआर के में, तो ये हुआ कि किस विद्वान को, सबकी लिस्ट आई, तो मुझे एक महिला, एक यूरोपियन देश की, वो वर्षों से उनका जो जन्म तिथि है उन्नीस सौ सत्ताईस है। तुमने कहा इतने वर्षों से इतना काम की हुई महिला, जीवन तो लग, और ऐसा यूरोप का ऐसा देश को बहुत प्रसिद्ध भी नहीं लगा हुआ है, उसमें काम कर रही है, तो हमें उनको सम्मानित करना चाहिए। ऐसे लोगों को, ऐसे आपको दुनिया भर में लोग मिलेंगे। अनिकेत जी तो भारतीय हैं, इन ऐसे भारतीय मान लीजिए संस्कृत में नहीं रहते तो भी संस्कृत के प्रति रुचि रहती, तो बेंडी डोनिगर जैसे लोगों को देखते कि अरे देखो संस्कृत के लिए अपना इतना जीवन लगा दे, तो इनको मन में दुख होता कि मैं तो कुछ किया नहीं, भारतीय होके तो चलो इन्हीं का सहयोग कर दे, तो धन दे देते कि लीजिए आप हमारे तरफ से आपको ये धन है। ये सोच के कि भाई हम तो संस्कृत की सेवा कर रहे हैं और रिसर्च वो क्या कर रहे हैं इनको नहीं पता, क्योंकि उनके रिसर्च से इसका लेना देना नहीं, इतना ही जान रहे हैं कि ये संस्कृत पढ़ रहे तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो इन ये तो संस्कृत पढ़ रहे हैं।
कर रहे हैं, वो अच्छा कर रहे हैं।
तो ऐसे भारतीय लोग जो वहाँ संपन्न हैं उनके मन में रहता है कि मैं नहीं पढ़ पाया, तो जो लोग संस्कृत का काम कर रहे हैं उनके लिए धन उपलब्ध कराए। आ, मैं मोन्ट्रियल गया, आ, आ, सब शर्मा जी वहाँ प्रोफेसर हैं, क्या नाम विश्वविद्यालय का, मॉन्ट्रियल में जो मैकगिल, मैकगिल विश्वविद्यालय, वहाँ मैं गया तो वहाँ के शर्मा जी संस्कृत भाषा में ही बोलते हैं, वो कंपैरेटिव रिलीजन के हैं।
उम, हाँ, मैगिल मैगिल, हाँ।
हार्वर्ड में भी वो कुछ दिन पढ़ाए। तो अभी वो कह रहे थे कि संस्कृत कैसे इंडिया में आए कोरोना के जस्ट पूर्व, तो उनकी अब वो लगभग पचासी साल के हो गए और उनकी श्रीमती कनाडा ही, कनाडा की ही है, वो भी लगभग अस्सी साल की। दोनों लोग इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में थे। मुझे भी कहे कि आइए आपके साथ चर्चा करनी बात। तो उन्होंने यही प्रश्न था कि संस्कृत की ज्ञान परंपरा को कैसे बचाया जाए दुनिया भर में। तो देखो उन्होंने अमेरिका भी देख लिया, कनाडा भी देख लिया, वो आईएएस थे, सेंट स्टीफन से पढ़े थे, आईएएस थे, आईएएस की नौकरी छोड़ करके वो एकेडमिक्स में गए। तो उन्होंने कहा कि हम लोग ऐसा फंड तैयार करें कि जिसमें विद्यार्थी दस पचास एक शास्त्र में लगे और उनके लिए हम फंड निश्चित करें, क्योंकि फ्यूचर की ही सबसे बड़ी समस्या होती है कि इस क्षेत्र में हम पूरा लगे, आगे हम क्या करेंगे। तो एक फंड निश्चित कर दिया जाए। एक तो उनको यहाँ पढ़ें, विदेश में पढ़ें, हर जगह कैसे पढ़ा लिखा जाता है, कैसे शोध किया जाए, उसमें उनकी ट्रेनिंग हो, और फ्यूचर के लिए उनके लिए एक धन रख दिया जाए जिससे तो यदि सौ विद्वान हम एक शास्त्र में तैयार कर दिए तो बहुत सारी यो योजना है। कह कि कैसे फंड होगा, तो उनकी श्रीमती जी ने कहा कि आ, जो क्लाउड फंडिंग, क्लाउड फंडिंग की योजना आजकल कर दीजिए, बहुत लोग उसमें क्लाउड फंडिंग में देंगे और एक योजना बनाई जाए। तो आज वही जरूरत है। चाहे हमें अब तो दुनिया बहुत छोटी हो गई है, अब आपको पता है कि दुनिया में न्याय के कितने बड़े विद्वान कितने, व्याकरण के कितने। वहीं अमेरिका में जॉर्ज कार्डोना भी है, हमारे विश्वविद्यालय में यहाँ उनको हम लोगों ने विजिटिंग प्रोफेसर बनाया और उन्होंने कहा कि हम संस्कृत माध्यम से पढ़ाएंगे। हमारे विद्यार्थी पीछे हट गए और बड़े सख्ती से ग्रेडिंग किया था, तीन महीने थे, बीच बीच में भी आते रहे। ब्रिस्की जी पोलैंड से नाट्य शास्त्र पर उन्होंने काम किया था, भारत में राजदूत थे पोलैंड के, यहाँ हमारे विजिटिंग प्रोफेसर थे, वो भी आए थे, वो भी संस्कृत माध्यम से पढ़ाना, वो वारसावा यूनिवर्सिटी में संस्कृत के प्रोफेसर और उन्होंने वहाँ भारत में राजदूत के रूप में जब तक रहे खूब काम किया संस्कृत का। वो अभी भी, अभी भी भारत सरकार ने उनको पद्मश्री इस बार दिया है, आए थे।
ऐसे लोग दुनिया भर के, दुनिया के देशों में हैं जिनका पूरा जीवन संस्कृत। अब दुनिया में क्या, भारत में भी जॉर्ज कार्डोना जैसा संस्कृत ग्रामर का विद्वान नहीं। इतना इतना ज्ञान। उनसे चर्चा हुई कि आज आजकल रिटायरमेंट के वहाँ, क्योंकि प्रोफेसर रिटायर्ड नहीं होता है, जब तक चाहे तब तक विश्वविद्यालय में आप पढ़ा सकते हैं। तो उन्होंने कहा कि हम लोगों ने, अच्छे दोस्तों ने एक एक क्लब बनाया हुआ है जिसमें हम लोग किसी न किसी किताब पर डिस्कशन रखते हैं। एक हफ्ते में, दूसरे हफ्ते कोई दूसरा, तीसरे, ये सब बूढ़े लोग हैं जो केवल जो काव्य शास्त्र विनोदे न कालो गच्छति धीमता मुकर। तो अब सोचिए संस्कृत के प्रोफेसर विद्वान, तो दृष्टियां भिन्न भिन्न हैं। जैसे अनिकेत जी ने कहा, अब पढ़ाने का ढंग, क्योंकि उनका अपना तरीका है। अब हम जब संस्कृत सिखाने की किताब अंग्रेजी देववाणी प्रवेशिका आरपी गोल्डमैन ने, उनकी पत्नी ने बनाया, बड़ी अच्छी किताब है। संस्कृत माध्यम से कोशिश किया उन्होंने, वो भी संस्कृत आते हैं, बोलने का प्रयास करते। तो शुरू होता है वर्णमाला से। हमारी संस्कृत सिखाने वाली किताब वर्णमाला से शुरू नहीं होती, क्योंकि उनको पहले पढ़ना है। फिर दूसरा लेसन होता है संधि, क्योंकि जब श्लोक पढ़ लिए तो तोड़ना है। हम संधि पहले नहीं पढ़ाते। तो पढ़ाने, संस्कृत सिखाने का ढंग, संस्कृत सीखने का ढंग विदेशी और भारतीय विद्यार्थियों का अलग अलग। यहाँ तो 80 परसेंट शब्दावली से परिचित है सब विद्यार्थी, वहाँ तो एक भी शब्द नहीं जानते, एक क्रिया जाने अब अगला कर्म ढूंढना है।
जी।
तो इस प्रकार से तो हमें तो क्या है कि शांति निकेतन के जो संस्थापक थे रविंद्रनाथ टैगोर, उन्होंने कहा कि मुझे पहली बार पता चला कि ये जो हम ज्ञान अर्जित करेंगे इसका कहाँ कहाँ उपयोग करना है।
जी हाँ।
तो कहाँ कहाँ करना, भू भुव स्व। तो हम लोग जो ये पढ़ लिख लेंगे ये केवल यूपी बिहार में नहीं प्रचार प्रसार करना है, दुनिया भर। हमारा पहला डायस्पोरा ज्ञान के प्रचार के लिए दुनिया भर में गया। अब हम लोग नौकरी करने जा रहे हैं, पहले हम ज्ञान के प्रचार के लिए दुनिया के विभिन्न देशों में जाते थे। तो अब वही खूब अच्छा हमें विद्वान बनना है और अच्छा शोध करना है, अच्छा काम करना है। शोध की जो पांडुलिपियों का है, अब कहाँ से शुरू हुआ, क्रिटिकल एडिशन बाइबल से शुरू होकर के उनको, हमारे तो पूरे के टेक्स्ट याद थे। मैक्स मूलर से पूछा कि भाई वेद कितना पुराना, कहा लोग हमसे पूछते हैं वेद कितना पुराना है, तो कहा मैं कब से डेट इसका डेटिंग करूं, जब से ये पांडुलिपि मिली तब से, जब से छपी तब से, कहा इसका डेट हम डिसाइड नहीं।
डेथ ऑफ संस्कृत, उनसे भी पूछा गया कि संस्कृत जीवित है कि नहीं, लोग बोलते हैं कि नहीं, तो उन्होंने कहा मैं क्या बताऊं, आज ही मुझे कलकत्ता से एक चिट्ठी आई है जो संस्कृत में आई है, और संस्कृत में ये है कि दो विद्वानों का शास्त्रार्थ होना है और कलकत्ता में होना है, एक महाराष्ट्र से आ रहे हैं, कलकत्ता के हैं, दोनों का शास्त्रार्थ संस्कृत में होगा, तो लोग समझते होंगे तभी तो संस्कृत में शास्त्रार्थ हो रहा। और दो संस्कृत की पत्रिकाएं हमारे पास आई हैं, तो हम क्या कहें संस्कृत? तो ये प्रश्न वो लोग करते रहते हैं। ग्रीक, लैटिन, यहाँ बहुत सारे कैजुअल स्टूडेंट फ्रांस से आते थे, अभी कोरोना के काल ये सब बंद हो गया, तो एक फ्रांस से तीन लड़कियां आई थी, तो कोर्स हमारा ली थी, तो उन्होंने हमने पूछा भाई तुम वहाँ क्या पढ़ी हो, तो सर हमने ग्रीक और लैटिन में योग्यता अर्जित की, अब सोच रहा हूँ थोड़ा संस्कृत भी पढ़ूँ, इसलिए छः महीने के लिए कैजुअल स्टूडेंट के आने की प्रणाली जिन jnu में थी। तो इस प्रकार से भाषाओं का अध्ययन, संस्कृत जब लिंग्विस्टिक्स तो, तो कोई विषय ही नहीं था, ये तो संस्कृत और ग्रीक लैटिन को एक साथ जब समझा गया विलियम जोन्स ने, तब comparative philology, comparative historical linguistics, इस प्रकार से इस भा इस विषय का ही जन्म हुआ है। तो ऐसे भिन्न हम, यह अब हमारी कमी है कि हम अच्छे विद्वान नहीं बन पा रहे, शास्त्र ज्ञान नहीं। अब हम दूसरे को कब तक कहें कि ये लोग खराब किए, उनका अब दोष नहीं, जिसकी जाकी भावना जैसी होती है वैसा अपना व्याख्यान करता लिखता है, उसको तो हम रोक नहीं सकते। हमें अपना अच्छा ज्ञान अर्जित करना है। पठनात् पाठनात् प्रचारात् व्यवहारतः रक्षिष्यामि प्रयत्नेन स्वीयं सारस्वतम निधिम। ये हम लोगों का दायित्व है कि नाट्यशास्त्र हो, अर्थशास्त्र हो, जो भी हमारे भिन्न भिन्न शास्त्र, अष्टादश विद्याएं हो, चतुर्दश विद्याएं हो, चौबीस पचास, इतनी विद्याओं की लिस्ट है। कम से कम पाँच पाँच दस दस विद्वान तो तैयार हो जाएं भारत में। इतने ग्रंथ हैं जिनके अनुवाद नहीं है अच्छे, न हिंदी अनुवाद, न अंग्रेजी अनुवाद, न उसके अच्छे क्रिटिकल एडिशन। तो उन सब काम को हमें करना है, कोई दूसरे देश से आके करने वाले लोग नहीं हैं। इसीलिए वहाँ भी कुछ लोग अच्छे होते हैं, जैसे कोलंबिया में क्ले लाइब्रेरी शुरू हुई। क्ले कौन थे? एक क्ले टाइटल है जो मिट्टी का बर्तन बनाते हैं, हैं?
हम्म।
ये टाइटल है उनकी, उन पॉटर, <laughs> कार्ल कार्ल एच पॉटर पूरा जिंदगी वाशिंगटन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे, पूरी जिंदगी लगा दी और इंसाइक्लोपीडिया ऑफ इंडियन फिलोसफीज पर काम किया।
पॉटर।
तो क्ले जो थे उन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया था, उसमें उन्होंने संस्कृत भी लिया था लैंग्वेज, और बहुत बिजनेस, बड़ा बिजनेस किया।
उनकी पत्नी भी अभी भी जीवित हैं दोनों, वो इंटीरियर डिजाइनर थी, बड़ी कंपनी थी हवाई जहाज के अंदर, तो बहुत पैसा दोनों ने कमाया, अभी भी हैं। तो उन्होंने सोचा कि हम क्या करना चाहते जिंदगी में, तो कहा हमारा तो सबसे प्रिय सब्जेक्ट था लिटरेचर, और लिटरेचर में भी संस्कृत, तो इसके लिए कुछ करो। तो कोलंबिया में उन्होंने डोनेशन दिया, फंडिंग, और क्ले लाइब्रेरी पचास साठ किताबें लगभग, और केवल लिटरेचर की, और भारत की ज्यादा संस्कृत की सारी किताबों का अंग्रेजी अच्छा ट्रांसलेशन। अब अंग्रेजी खराब हुआ कि गलत हुआ, क्योंकि जो ट्रांसलेशन है वो भी वहाँ के भी विद्वान कोई ब्रह्मा तो है नहीं कि सब कुछ आता है। केवल अब एक आदमी jnu का गया किसी विदेश में, नौकरी छोड़ के बिना बताए निकल गया, दो तीन महीना गया रहा, वहाँ से वापस आ गया। कहा, उन लोगों ने पूछा भाई क्यों वापस आ गए जब वहाँ चले गए? कहा गए कौवे ही नहीं दिखाई दे रहे। कहा जिस देश में कौवे ही ना हो तो वहाँ क्या रहना। तो केवल हवाई जहाज यहाँ बैठिए और शाम को अमेरिका चौबीस चौदह घंटा में पहुंच जाइए, तो वही वायु, वही सूरज, वही चांद, कुछ अंतर नहीं होता है। तो केवल वहां जाने से ज्ञान बढ़ जाएगा ऐसी बात नहीं, पढ़ना खुद ही पड़ता है। तो हम जितना अध्ययन करेंगे, जितना ज्ञान अर्जित करेंगे, उतना अपने शास्त्र का, अपने देश का, और अच्छी व्याख्या, अच्छी दृष्टि। यहाँ भी रह करके खराब तरह के लेख लिखने वाले लोग हैं, वहाँ बैठ करके बड़ा अच्छा भारतीय ढंग से लिखने। अब देखिए अनिकेत जी के ऊपर कोई अमेरिका का प्रभाव है, इतने सुंदर श्लोक लिखते हैं, इतने अच्छे ढंग के अच्छे भाव हैं। और ये यदि थोड़ा भी समय संस्कृत के लिए निकालते, थोड़ा नहीं निकालते होंगे, बहुत निकालते होंगे, उतने देर में चाहते तो बहुत पैसा कमा सकते, तो उतना इन्वेस्ट करते अपने काम में तो पैसा बहुत कमा लेते। लेकिन समर्पण है कि नहीं, इसको हमें करना है। तो को वेदान उद्धरिष्यति, जब वो उस राजकुमारी ने कहा कि को वेदान उद्धरिष्यति, तो कहा भट्टाचार्योस्मि भूतल। जब ऐसे भट्टाचार्य लोग हैं अनिकेत जी जैसे, जो अमेरिका में बैठ के संस्कृत का श्लोक लिख रहे हैं और उसको जन जन पहुंचा रहे हैं, हजारों लोग, लाखों लोग उसको पढ़ते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज कलकत्ता में जब खुला संस्कृत कॉलेज, तो विल्सन के कृपा से, विल्सन के कारण खुला। दूसरे अंग्रेज अधिकारी आए, उसको कहे कि बंद करो। फिर उन्होंने चिट्ठी लिखी विल्सन को कि देखिए आपने तो खुलवा दिया, अभी कर रहे हैं। तो उन्होंने फिर प्रयास करके चिट्ठी लिख करके फिर उसको चलवा दिया। फिर दोबारा वहाँ के अधिकारी लोग समस्या किए कि नहीं नहीं बंद होगा, तो विल्सन को चिट्ठी लिखी, तो विल्सन ने लिखा यावत स्थास्यन्ति, उन्हीं का श्लोक है, यावत स्थास्यन्ति गिरयः सरितश्च महीतले तावत संस्कृत भाषा लोकेषु प्रचरिष्यति। और लिखा, और भी श्लोक लिखे, एक ही नहीं है कि संस्कृत दुर्वा है। संस्कृत क्या है? दुर्वा। संस्कृत ज्ञान परंपरा दुर्वा है, ये सूख जाएगी, फिर कभी जल आएगा ना थोड़ा भी, फिर हरा। तो इस प्रकार से किसी देश में खत्म होती है तो दूसरे देश में संस्कृत। हम लोग शुरू में हमारे गुरुजी व्याख्यान बनाते संस्कृत क्यों पढ़ें, कैसे पढ़ें, क्या पढ़ें, तो क्या है संस्कृत किसी एक देश की भाषा नहीं है, किसी एक प्रांत की भाषा नहीं है, किसी एक क्षेत्र की भाषा नहीं है, ये पूरे विश्व की भाषा है। केवल हमारा ही अधिकार नहीं है, विश्व भर के लोग इसे अपना मानते हैं। अंग्रेजी, फ्रेंच, जर्मन एक देश की भाषा है, लेकिन संस्कृत पूरे ब्रह्मांड की, इसका किसी देश का नाम नहीं लगा है। और संस्कृत पढ़ने वाले, लिखने वाले किसी एक देश और एक समाज से ही जुड़े। यत्र विश्वम भवत्येकनीडम कृण्वन्तो विश्वमार्यम, सबको श्रेष्ठ बनाना है, सबको योग्य बनाना है। इसीलिए पूरे वैश्विक परिप्रेक्ष्य में हमें ये काम करना, पढ़ना, लिखना, सिखाना और दुनिया भर में इस ज्ञान धारा को प्रकाशित करना। मनुस्मृति के पहला श्लोक पूछा, ये भाई किसके लिए लिखा जा रहा है मनु? तो सर सर्वस्यास्य तु सर्गस्य, संपूर्ण सृष्टि के लिए। और संस्कृत पढ़ के करेंगे क्या? टीचर बनना। तो वही मनु ने लिखा, सेनापत्यम च राज्यं च दंड नेतृत्वमेव च सर्वलोकाधिपत्यम च, सर्वलोकाधिपत्यम च वेद शास्त्र विदर। सेनापत्यम च राज्यम च दंड नेतृत्वमेव। टीचिंग नहीं है कहीं, कहीं टीचिंग नहीं है कि प्रोफेसर बनेंगे, सेनापति बनो, राज राज राजा बनो, प्रजा पालन करो, जुडिशियरी में जाओ, भिन्न भिन्न क्षेत्रों में कार्य करो, सर्वलोकाधिपत्यम च। अब सर्वलोकाधिपत्य क्या है? तो वर्ल्ड बैंक में जाओ, डब्ल्यू एच ओ में जाओ, आईएमएफ में जाओ, वहां से पूरे दुनिया भर की पॉलिसी, नेतृत्व, ये वेद शास्त्र विदर रहती।
आईएमएफ।
तो हमारे पढ़ लिख कर दायरा बहुत व्यापक और एक से एक लोग इसमें लगे हुए हैं।
एक इंटरव्यू आया, आप अर्थशास्त्र के हैं, मोंटेक सिंह आहलूवालिया, ये हमारे योजना आयोग के अध्यक्ष थे, बहुत बड़े अर्थशास्त्री, उनकी पत्नी भी अर्थशास्त्री, वो भी बहुत उत्कृष्ट, दोनों कलकत्ता में पढ़े लिखे। तो उन्होंने कहा कि मेरे दो प्रिय सब्जेक्ट थे, इकोनॉमिक्स और संस्कृत, और मैं संस्कृत मेरा नंबर वन था, मैंने संस्कृत में ज़्यादा रुचि थी, लेकिन मेरे फादर ने कहा कि देखो कैरियर की दृष्टि से इकोनॉमिक्स करो और संस्कृत, तो कहा उन्होंने कैरियर की दृष्टि से मैंने इकोनॉमिक्स तो ले लिया, लेकिन संस्कृत से प्रेम मेरा कभी नहीं है, और आज भी मैं संस्कृत, तो आजकल भारत में जितने इकोनॉमिक्स वाले हैं, जैसे अभी विवेक देवराय हैं, दूसरे एक और सान्याल जी हैं, ये सब लोग प्रधानमंत्री के आर्थिक एडवाइजरी कमेटी के सदस्य, सब पढ़ रहे हैं संस्कृत।
विवेक देबरॉय।
तो हमें इनको करना है, हम तो लोग संस्कृत के ही मुख्य रूप से पढ़ रहे हैं, लेकिन विभिन्न शास्त्रों के पढ़ने वाले दुनिया भर में पढ़ रहे हैं, और जो पढ़ेगा वो बढ़ेगा। ये कोई छोटा मोटा काम नहीं है, कोई टैबलेट नहीं कि खा लिया और आ जाएगा। संस-, संस्कृत में श्लोक लिखना छोटी मोटी बड़ी कम बात नहीं है, कितना मेहनत किया होगा अनिकेत जी ने, तब उसमें गति हुई होगी। तो बहुत सुंदर व्याख्यान किया और इसका आयोजन शर्मा जी ने किया। शर्मा जी इतने बड़े कवि हैं, लिखते रहते हैं, दिन भर लिखते रहते हैं, और इस प्रकार से यह बहुत अच्छा आयोजन रहा। ये आप यहाँ आए और दुनिया भर में इस काम को आगे बढ़ाना है कि दुनिया भर के लोग श्लोक लिखे, संस्कृत बोले। हमारे गुरुजी ने संस्था बनाई, सार्वभौम संस्कृत प्रचार संस्थान, सार्वभौम। तो कर्ण सिंह ने पूछा कि पंडित जी आपने 1935 में संस्थान बनाया, कि पंडित जी आपने संस्था का नाम तो रख लिया सार्वभौम संस्कृत प्रचार संस्था, कैसे करेंगे, कैसे दुनिया भर में जाएंगे? तो उन्होंने कहा कि अब प्रयास करेंगे। कहा नहीं, आप हमारे घर रहिए 10-15 दिन, हम यहीं चाणक्यपुरी में रहते हैं, यहीं दुनिया भर के दूतावास हैं, आप सब, आप एक एक दूतावास में जाइएगा एक एक दिन, आप समझिएगा कि एक देश के दूतावास में गए तो एक देश में संस्कृत का प्रचार हो गया। इतना एक एक लोगों ने अपना पूरा जीवन लगा दिया इस कार्य को करने में। तो हम लोग तो इतने अच्छे विश्वविद्यालय में इतना अच्छे ढंग से पढ़ने का अवसर मिला है और हम किसी से कम नहीं। ये ये बोध के साथ, ये आत्मविश्वास के साथ जब आप आगे बढ़ेंगे तो बहुत बड़ा उत्कर्ष होगा भारत का, हमारी ज्ञान परंपरा का और हमारी संस्कृति का। हमारे डॉक्टर विजेंद्र सिंह जी व्याकरण शास्त्र में परिनिष्ठित, पूरी अष्टाध्यायी इनको कंठस्थ है, पूरा गुरुकुल प्रणाली से पढ़े हैं। उस गुरुकुल के विद्यार्थी हैं जिसमें रामदेव जी ने पढ़ा। रामदेव जी के जो गुरु हैं वो भी इनके गुरु हैं। डॉक्टर टी महेंद्र जी, ये साहित्य शास्त्र के, नाट्य शास्त्र के इतने मर्मज्ञ विद्वान, इन्होंने ऐसा एक कोश बनाया जिसमें अंताक्षरी के लिए बारे संस्कृत साहित्य के ऐसे रत्नों को इकट्ठा करके राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान ने प्रकाशित किया। दुनिया भर में या भारत में जितना भी ये डाक टिकट, किसी भी प्रकार का संस्कृत से संबद्ध कोई भी डाक टिकट या किसी विद्वान की स्मृति में उस सब का संकलन किया, उसका विश्लेषण किया, वो भी राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान ने अनेक योजना। तो साहित्य शास्त्र, नाट्य शास्त्र में मर्मज्ञ शर्मा जी व्याकरण, तो इस प्रकार से हम सभी लोग, और आप इतने योग्य विद्यार्थी, हमारे विद्यार्थी बड़े योग्य हैं, क्योंकि ये भारतवर्ष के अखिल भारतीय स्तर पर परीक्षा होती है। छः सात सौ विद्यार्थी बैठते हैं, जिसमें से हम तीस चालीस पचास विद्यार्थी का चयन करते हैं। वो आजकल साठ हो गया है कुछ, क्योंकि एक नंबर बराबर आ जाने वाले भी बहुत होते हैं। तो इस प्रकार से भी भारत के छठे छटाए विद्यार्थी, और इनकी उपलब्धि ये है कि यूजीसी इतनी बड़ी परीक्षा होती है, उसमें 90 परसेंट हमारे विद्यार्थी एमए करते ही उनको ये स्कॉलरशिप मिल जाती है। भारत के किसी भी विश्वविद्यालय में सिलेक्शन हो रहा हो तो इनका ही सिलेक्शन, और इलाहाबाद में हुआ एक साथ बारह तेरह विद्यार्थी, आयोग में होता तो इतने विद्यार्थी।
jnu
तो ये दुनिया के किसी विश्वविद्यालय में जाएं, पढ़ें पढ़ाएं, तो इनका, क्योंकि इनको तो हम यही कहते हैं भाई लखनऊ से दिल्ली आ गए, अब दिल्ली से लखनऊ थोड़ी जाना है, पुनर्मूषको भव थोड़ी होना, अब यहाँ से तुम लंदन जाओ, कहीं आगे जाओ, दूसरे देश में जाओ, प्रचार प्रसार करो। तो ये बड़े उत्कृष्ट हैं और ये बड़ा अच्छा अवसर मिला कि आप यहाँ आए।
इस वर्ष स्वतंत्रता का अमृत महोत्सव मनाया गया था, उस पर उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान के द्वारा एक पुस्तक प्रकाशित होने वाला है, कुछ विलंब है उसमें, स्वातंत्र रसायनम करके।
हम्म
उसमें भारतवर्ष के सभी कवियों से को, को आमंत्रित किया गया था। तो मुझे बताया गया है कि यह भी उसमें प्रकाशित होगा। तो मैं, यह है श्री भारतेश्वरी स्तोत्रम। जैसे आपने सुना होगा महिषासुरमर्दिनी स्तोत्र, उसी छंद में उसी लय में लिखा गया यह भारत माता की ये वंदना है। तो मैं यहाँ पर आपके सामने यह प्रस्तुत करता हूँ। श्री भारतेश्वरी स्तोत्रम। अयि गिरिराज किरीट विभूषिणि वारिधि सेवित धौत पदे, अयि गिरिराज किरीट विभूषिणि वारिधि सेवित धौत पदे, जनगण मानस धाम विहारिणि कानन शैल विहार रते, मुनिवर वंदित सैन्य सुरक्षित दैन्य निवारिणि पुण्यधरे, जय जय भारत राष्ट्र जनेश्वरी पावन मेदिनी देवनुते, जय जय भारत राष्ट्र जनेश्वरी पावन मेदिनी देवनुते। अयि नव केशर कुङ्कुम रञ्जित दीप्त समुन्नत भालधरे, अयि नव केशर कुङ्कुम रञ्जित दीप्त समुन्नत भालधरे, सुरतटिनी जलमौक्तिक हार सुशोभित कम्बुक कंठतले, सुरभित पुष्प पराग परिष्कृत पुष्कर पल्लव पुञ्जपटे, जय जय भारत राष्ट्र जनेश्वरी पावन मेदिनी वीरनुते, जय जय भारत राष्ट्र जनेश्वरी पावन मेदिनी वीरनुते। अय्यति योग विवर्धिनि भोग विधायिनि लौकिक रोग हरे, त्रिविध समीरण विल्लित वैदिक होमज धूम सुवासरते, प्रतिकणिकालय वासरते सुविकासरते मृदुहासरते, जय जय भारत राष्ट्र जनेश्वरी पावन मेदिनी लोकनुते। अयि रघुवंश शिरोमणि पार्थिव पालित शाश्वत राष्ट्रधरे, यदुकुलनाथ करच्युत मंजुल गोरस पान रसज्ञवरे, कुरुकुल संयुग शौर्य यशो गुण संघ महास्वन गानरते, जय जय भारत राष्ट्र जनेश्वरी पावन मेदिनी भूपनुते। आगे कुछ कुछ लंबा है, कुछ ही अंश में यहाँ अब अब कुछ सुना देता हूँ। अयि पुर पत्तन खेटक कानन पर्वत कंदर वासरते, मुनिगण मुनिगण पर्णकुटीमुपगम्य महीपति शेखर गते। शुकपिक शुकपिकवृन्दनिनादरते निलतालतरङ्गितनृत्यरते। जय जय भारत राष्ट्रजनेश्वरि पावन मेदिनि सर्वनुते। अयि कनकाचलशृङ्गनिवासिनि निर्धनवेश्मविलासरते वसनविहीन विषण्णविलोचन सम्भृतमानविशालबले शिशुवदनस्थितकेलिसमुत्थित सोमसुधामय भासरते। जय जय भारत राष्ट्रजनेश्वरि पावन मेदिनि निस्वनुते। अब इस श्लोक में वंदे मातरम का कुछ भाव मैंने समाहित किया है। अयि शतकोटिसुतादिक पालिनि लक्ष भटाधिप सैन्यधरे द्विगुणित बाहुधृतोद्धत शस्त्र सुरक्षित दुर्गम दुर्गधरे अमित जनाश्रय दान परे करुणामृत पूरित कुंभधरे जय जय भारत राष्ट्र जनेश्वरि पावन मेदिनी पावन मेदिनी विश्वनुते। जय जय भारत राष्ट्र जनेश्वरि पावन मेदिनी विश्वनुते। बस एक दो श्लोकों के साथ समाप्त करूंगा। यहाँ पर अयि शुभदे जननि त्रिदशालय राजसमीहित रेणुलते मिलित विहंगम कूजित निर्जर पूजित मोक्षदतोयलते मम जनिभुः पितृभुः प्रियभुः शुचिभुः कृतिभुर्गतिभुर्वसुदे जय जय भारत राष्ट्र जनेश्वरि पावन मेदिनी पुत्रनुते। इसके बाद कुछ विभिन्न पर्वतों, नदियों आदि का भी वर्णन है, एक दो ही सुनाता हूँ। अयि मृगराज महागजराज समाज विराजित विंध्यनुते। अयि मृगराज महागजराज समाज विराजित विंध्यनुते। स्थविर जनालय दिव्य शिवालय शुभ्र हिमालय सानुनुते। मलयज वीजित मेघदलावृत चारु गुहाचल नीलनुते। जय जय भारत राष्ट्र जनेश्वरि पावन मेदिनि शैलनुते। जय जय भारत राष्ट्र जनेश्वरि पावन मेदिनि शैलनुते। अब अंतिम श्लोक। इह विरमामि रमे प्रणमामि रमे तव कीर्तिनिकुञ्जवने। इह विरमामि रमे प्रणमामि रमे तव कीर्तिनिकुञ्जवने। यदि न जपामि सुनाम नयामि शमं कथयाम्यनृतं न शिवे।
अयि रसना बलमेव दयामयि देहि च मे चरते भुवने। जय जय भारत राष्ट्रजनेश्वरि पावन मेदिनि भक्तनुते। जय जय भारत राष्ट्रजनेश्वरि पावन मेदिनि भक्तनुते। इत्येवं धन्यवादः।
जब राष्ट्रभक्ति की बात आती है तो मैं दो श्लोक मैं भी सुना देता हूँ आपको। स्वतंत्रता का अमृत महोत्सव और बिल्कुल स्वरचित और बिल्कुल नए पद्य हैं ये।
जी। स्वागत।
विभिन्न धर्माश्रित भारतस्य में, विभिन्न धर्माश्रित भारतस्य में प्रियस्य देशस्य महायशस्विनः। विभिन्न धर्माश्रित भारतस्य में प्रियस्य देशस्य महायशस्विनः प्रतीयतेयं नवकीर्तिमानहो स्वतंत्रताया अमृतोत्सवः शुभः।
वाह।
अहो समेषां हृदये निवासिनः सुभारतस्यास्य मनोहर प्रियः। अमृत महोत्सव को ही लेकर के लिखा है।
जी।
अहो समेषां हृदये निवासिनः सुभारतस्यास्य मनोहर प्रियः सुशोभतेयं परमोज्ज्वलो नवः स्वतंत्रताया अमृतोत्सवः शुभः।
शुभ।
नवीन नवीन शक्त्या सह पूर्ण साधनो विशाल राष्ट्रस्य मनोरमः प्रिये। कश्चित् स्वकीयां प्रियां वदति। नवीन शक्त्या सह पूर्ण साधनो विशाल राष्ट्रस्य मनोरमः प्रिये। सुदृश्यते यन् नवचेतनामयः स्वतंत्रताया अमृतोत्सवः शुभः।
तो उत्सवः शुभ।
बस एक श्लोक और सुनाऊंगा। जनेषु राष्ट्रस्य विशाल भूमिकः, जनेषु राष्ट्रस्य विशाल भूमिकः स्वतंत्रता शोभित चारुतायुतः।
जी।
जनेषु राष्ट्रस्य विशाल भूमिकः स्वतंत्रता शोभित चारुतायुतः प्रतीति मायाति विशेषतावृतः, प्रतीति मायाति विशेषतावृतः स्वतंत्रताया अमृतोत्सवः शुभः।
अमृतोत्सवः शुभ।
विभात्यवश्यं परितोति सुंदरो, विभात्यवश्यं परितोति सुंदरो विभिन्नतायामयमेकतामयः।
परित सुंदर। वाह वाह। विभिन्नता
विभात्यवश्यं परितोति सुंदरो विभिन्नतायामयमेकतामयः अखंडताया परमोपदेशकः स्वतंत्रताया अमृतोत्सवः।
एकता स्वतंत्रताया अमृतोत्सव। बहुत साधु साधु।